नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों का SSC Wallah पर मैं कपिल चाहर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। इस संडे की प्यारी सी सुबह में एक मैराथन क्लास लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हो चुका हूं। तो जल्दी से क्लास से जुड़ने का काम शुरू करेंगे। क्लास आपका प्रारंभ हो चुका है। अननोन, जितेंद्र कुमार, धारा भाई, नीशु यादव, आ, वीरों की धरती गोरखपुर। चलिए जी, हीरे नगीने इंतजार कर रहे हैं। बिल्कुल भाई, मेरे हीरे नगीने जितने भी हैं, हीरे और नागिन लिखा है। अबे नागिन काहे लिख रहे हो, नगीने लिखो वहां पर, है नागिन थोड़े हैं यहाँ पर। चलो, आभा मिश्रा, मिस्टीरियस, अक्की ठाकुर, जतिन नेहरा और भैया Arif Ali, Nidhi Prajapati, Beeram Kumar, never give up, walker. चलिए भाई, कमल अरोरा, योगेंद्र सिंह, गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को, नमस्कार सभी लोगों को, राय राधे सभी लोगों को, जय हिंद। फटाफट से अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहले ऑडियो ऑडियो वीडियो क्लियर कीजिए। ऑडियो वीडियो सबको क्लियर है या नहीं? ऑडियो वीडियो सब लोगों को क्लियर है या नहीं भाई? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताएं, फिर अपने क्लास को प्रारंभ करते हैं। नमस्ते भाई, नमस्ते, नमस्कार। ऑल क्लियर सर जी, चलिए अच्छी बात है, फिर क्लास अपना स्टार्ट करते हैं। यहां पर भाई देखो, आपको यूट्यूब का शेड्यूल मैं बता देता हूं जो इस समय पर आप लोगों का चल रहा है। डेली बेसिस पर एसएससी एग्जाम के लिए आपकी क्लासेस चलती हैं। उसके अलावा दोपहर के टाइम आपका दिल्ली पुलिस का बैच चलता है और उसके अलावा आपके एसएससी जीडी के लिए शाम को आपका बैच चल रहा है, जहां से आप प्रत्येक एग्जाम के लिए अपने हिसाब से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यहां पर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। और देखिएगा आज के क्लास में आपको कौन कौन से क्वेश्चन दिखने वाले हैं। भाई आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से बताइएगा, कोशिका के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएंगे सब लोग। कोशिका के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन में आपको साइटोलॉजी दे रखा है, हिस्टोलॉजी दे रखा है, फिजियोलॉजी दे रखा है और टैक्सोनॉमी दे रखा है। बताइए क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का, जल्दी से फटाफट से बताइएगा भैया क्या आंसर होने वाला है क्वेश्चन का। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए भाई, किसी का भी आंसर गलत नहीं होना चाहिए। यहां पर भाई सिंपल सी बात देखिएगा, अगर हम बात करते हैं यहां पर चार विज्ञान हमें दे रखे हैं। यहां पर साइटोलॉजी देखो, हिंदी में तो भैया सब लोगों को वैसे ही पता लग जाएगा कोशिका विज्ञान लिखा हुआ है, लेकिन आपको पता है कभी कभी एग्जामिनर क्या करता है, इस साइटोलॉजी को हिंदी में भी साइटोलॉजी ही लिखता है, तो वहां पर थोड़ी सी हिंदी मीडियम वालों को दिक्कत हो जाती है।
आंसर यहां पर क्या लगने वाला है? ए आंसर लगने वाला है। क्या आंसर लगने वाला है? ए आंसर लगने वाला है। इसके अलावा हिस्टोलॉजी की बात करें तो हिस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऊतकों का अध्ययन किया जाता है। किसका अध्ययन किया जाता है? ऊतकों का अध्ययन किया जाता है, टिश्यूज का अध्ययन किया जाता है। फिजियोलॉजी को शरीर विज्ञान कहते हैं और टैक्सोनॉमी जो है उसे आप वर्गिकी के नाम से जानते हैं। क्लियर है ना? चलिए, तो यहां पर आंसर क्या लग जाएगा? ए आंसर लग जाएगा। आ, पोल, पोल चलो लगा देंगे, को लगा देंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, बताइएगा क्या आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following pairs is associated with the taxation system of the Marathas? बताइए भैया, मराठों की कराधान प्रणाली से इनमें से कौन जुड़ा हुआ है? चौथ सरदेशमुखी, जात और सवार, इक्ता और जागीर, पोलाज और परती। पोलज और परती, बताइए क्या आंसर होने वाला है भैया? भैया यहां पर देखिएगा, अगर जात और सवार की बात करते हैं तो आपको याद होगा अकबर के द्वारा मनसबदारी प्रथा को प्रारंभ किया गया था। तो मनसबदारी प्रथा में आपके दो पद हुआ करते थे, एक पद था जात और एक होता था सवार। क्लियर है? इक्ता और जागीर का मतलब क्या होता था? तो दिल्ली सल्तनत के टाइम की अगर हम बात करें तो उस समय पर जो आपके जो अधिकारी हुआ करते थे उन अधिकारियों को वेतन के बजाय बजाय जमीन दी जाती थी, तो उसको इक्ता या जागीर बोला गया। समय समय पर अलग अलग नाम रहे। पोलज और परती जो है ये आपकी भूमि के प्रकार हैं। यहां पर चौथ और सरदेशमुखी ये मराठों की कराधान प्रणाली से जुड़े हुए थे और मराठों की आय का सबसे प्रमुख स्रोत जो था वो था आपका चौथ और सरदेशमुखी। चौथ की बात करें तो चौथ आपके जो इनकम थी, ठीक है, जो आपके आय हुआ करती थी उसका वन बाई फोर होता था और सरदेशमुखी आपका वन बाई टेन हुआ करता था। तो यहां पर क्या आंसर लग जाएगा? ए आंसर लग जाएगा। कितने लोगों ने लगाया? तो सतानवे परसेंट का आंसर ए रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा बंगाल में धर्म सभा का संस्थापक कौन था? बताएं भाई, बंगाल में धर्म सभा का संस्थापक कौन था? जल्दी जल्दी बताइएगा भैया क्या आंसर होने वाला है। बंगाल में धर्म सभा का संस्थापक कौन था? तो भैया यहां पर क्या लगने वाला है? राम मोहन राय दे रखे हैं, देवेंद्र नाथ टैगोर दे रखे हैं, राधाकांत देव और केशव चंद्र सेन। आंसर क्या लग जाएगा? राधाकांत देव। राधाकांत देव के द्वारा धर्म सभा, धर्म सभा की भैया स्थापना की गई थी। भाई जल्दी से कमेंट करके बताओ ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? जब तक आंसर देखते हैं सी कितने लोगों ने लगाया, तो छिहत्तर परसेंट का आंसर सी रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मार्शल आर्ट का निम्नलिखित में से कौन सा रूप केरल का है? बताइए भाई, इनमें से मार्शल आर्ट का कौन सा रूप केरल से संबंधित है?
बिल्कुल जी, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राममोहन राय, आपको नाम याद रखना है, ठीक है। चलिए यहां पर भैया मार्शल आर्ट आपको दे रखी है, पूछा जा रहा है ये मार्शल आर्ट कहां से संबंधित है। तो एक चीज देखिएगा, पाइका अखाड़ा की बात करें तो पाइका अखाड़ा कहां से संबंधित है, तो आपको याद रखना है ये आपके ओडिशा राज्य से संबंधित है, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है गतका कहां से है, तो गतका आपके पंजाब से संबंधित है, है ना। इसके अलावा सिलंबम कहां से है, तो सिलंबम जो है ये आपके तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। और कलारी पयाटू की बात करें तो ये आपका केरल से संबंधित है, यानी आंसर क्या होने वाला है, सी आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, है ना। पाइका अखाड़ा उड़ीसा से है, गतका पंजाब से है, सिलंबम तमिलनाडु से है और कलारी पयाटू जो है ये आपके केरल राज्य से संबंधित है और सारे ही मार्शल आर्ट का एक रूप है। आंसर यहां पर सी कितने लोगों ने लगाया, तो इकसठ परसेंट लोगों का आंसर सी रहा। अगला क्वेश्चन बताइएगा, निम्नलिखित स्थानों में से किसमें थियोसोफिकल सोसाइटी के मुख्यालय की स्थापना की गई? बताइए। थियोसोफिकल सोसाइटी की भैया जो मुख्यालय था, हेड ऑफिस था, वो भारत में कहां स्थापित किया गया था? भाई थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में आपको याद रखना है, इसकी स्थापना 1875 में हुई थी, है ना। और दो व्यक्ति आपको याद रखने हैं, एक का नाम है मैडम ब्लावास्की और एक नाम आपको याद रखना है कर्नल आलकाट, कर्नल आलकाट। इन दोनों के द्वारा भैया थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की गई थी। बाद में आपको पता है भैया एनी बेसेंट इसमें शामिल हुई और भैया भारत में इसका जो मुख्यालय स्थापित किया गया था वो अडियार में किया गया था। और अडियार आपके कहां स्थित है, तो ये उस समय के मद्रास में था। कहां पर था अडियार? अडियार आपके मद्रास में था, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा। आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया, तो छिहत्तर परसेंट लोगों का आंसर ए रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? भैया आसान सा क्वेश्चन है, पटकने का काम करें जल्दी से, जल्दी जल्दी आंसर देंगे सब लोग। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, शानदार, जानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। यहां पर आपको याद रखना है भैया, आपकी प्रारूप समिति ड्राफ्टिंग कमेटी की बात करें तो ड्राफ्टिंग कमेटी जो थी उसमें टोटल सदस्यों की संख्या अध्यक्ष को मिलाकर वो आपके साथ थी। अगर प्रारूप समिति के अध्यक्ष अगर आपसे पूछे जाते हैं तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का आपको नाम याद रखना है। अच्छा, एक क्वेश्चन मेरा है आपसे, जल्दी से मुझे बताइएगा, fundamental rights and minorities committee मतलब आपका जो फंडामेंटल राइट्स यानी कि आपके मूल अधिकार और अल्पसंख्यक समिति, इसके अध्यक्ष कौन थे जल्दी से बताएं। मूल अधिकार और अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष कौन थे जल्दी से बताइएगा।
क्या आंसर होने वाला है? बहुत बढ़िया अंजलि, बहुत बढ़िया, सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे वो आपके मूल अधिकार और अल्पसंख्यक समिति के अध्यक्ष थे। ठीक है, यहां पर आंसर क्या लग जाएगा? सी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया सौ परसेंट। ठीक है भैया, अब यार तो कमाल कर दिए मेरे बहादुर, आसान सा क्वेश्चन दे मारे पटक के, है ना, हंड्रेड परसेंट लोगों का आंसर करेक्ट रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या होगा। भारतीय सांस्कृतिक पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता क्या थी? भैया पढ़कर आंसर दीजिएगा आराम से, मैंने टाइम थोड़ा बढ़ा दिया है, पढ़कर आंसर दीजिएगा। भारतीय सांस्कृतिक पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता क्या थी? पहला, दार्शनिक विचारधारा का विकास, नई क्षेत्रीय भाषा का जन्म, शोध आधारित विगत इतिहास एवं पुरातत्व का अध्ययन, इसके अलावा लेखन के अन्य स्वरूपों के स्थान पर उपन्यास का विकास। क्या आंसर होने वाला है जल्दी से बताइएगा। सांस्कृतिक पुनर्जागरण की मुख्य विशेषता क्या थी? भाई देखिए, सांस्कृतिक पुनर्जागरण से मतलब क्या था, तो एक चीज आप समझिएगा, भारत का जो भैया कल्चर रहा है, भारत का जो पुराना कल्चर रहा है, उस कल्चर को, भारत की सभ्यता को दोबारा से पुनर्स्थापित करना, यही आपका सांस्कृतिक पुनर्जागरण कहलाता है। और इसकी सबसे मुख्य विशेषता थी कि भैया भारत में नए नए दार्शनिक विचारधारा का क्या हुआ था, विकास हुआ था। आंसर ए कितने लोगों ने लगाया, तो साठ परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा संविधान की प्रारूप समिति की अध्यक्षता किसने की? भैया ये तो अभी अभी बता के आया हूं, इसका भी आंसर हंड्रेड परसेंट में आना चाहिए, जल्दी से बताइएगा, इसका भी आंसर मुझे हंड्रेड परसेंट में चाहिए भाई। देखिए सफल होने के लिए एक चीज मैं आपको बता दूं, देखो एग्जाम का एक पैटर्न होता है, है ना, सरल क्वेश्चन आपसे किसी भी हालत में गलत नहीं होना चाहिए। और भैया अगर तो थोड़ा टफ क्वेश्चन है, मॉडरेट क्वेश्चन है, तो उसे सॉल्व करने का प्रयास, यही चीज आपको सफलता दिलाती है। यहां पर प्रारूप समिति के अध्यक्ष मैंने अभी अभी बताया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर, आपको याद रखते हैं। आंसर ए कितने लोगों ने लगाया, तो पचानवे परसेंट लोगों का आंसर ए रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइएगा, इन नदियों में से कौन अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाती है? बताइए, अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाने वाली नदी इनमें से कौन सी है? अंतरराष्ट्रीय सीमा का निर्माण करने वाली नदी इनमें से कौन सी है, जल्दी से बताएंगे। तो भैया यहां पर एक चीज देखिएगा, अगर हम बात करते हैं तो यूरोप में आपके एक देश है फ्रांस और एक देश है आपका जर्मनी।
ठीक है, तो फ्रांस और जर्मनी के बॉर्डर पर होकर, ठीक है, फ्रांस और जर्मनी के बॉर्डर से होकर एक नदी बहती है और इस नदी को आप क्या कहते हैं? राइन नदी। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? राइन नदी कहते हैं। भैया इस राइन नदी की एक खास विशेषता और भी है कि इस राइन नदी के दोनों तरफ खंड पर्वत पाए जाते हैं। कौन से पर्वत पाए जाते हैं? इसके दोनों तरफ भैया खंड पर्वत पाए जाते हैं। खंड पर्वत जिसको आप ब्लॉक माउंटेन्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? ब्लॉक माउंटेन्स भी कहते हैं। होता क्या है भैया कि जब जमीन का एक हिस्सा, धरातल का एक हिस्सा नीचे की तरफ चला जाए और आसपास के हिस्से ऊपर की तरफ उठ जाते हैं, तो वहां पर जो ऊपर उठे हिस्से होते हैं उनको आप भ्रंश पर्वत कहते हैं, और जो नीचे की तरफ धंसा हुआ हिस्सा होता है उसको भ्रंश घाटी यानी रिफ्ट वैली कहा जाता है। यहां पर एक चीज देखेगा तो इसके दोनों तरफ पर्वत हैं भैया। जैसे जर्मनी की बात करें तो जर्मनी की तरफ भैया ब्लैक फॉरेस्ट, भ्रंश पर्वत का उदाहरण है, खंड पर्वत का उदाहरण है ब्लैक फॉरेस्ट। ठीक है, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा एग्जाम में ब्लैक फॉरेस्ट कहां पर है, तो ब्लैक फॉरेस्ट कहां पर है? जर्मनी में। इसके अलावा आपको याद रखना है आपके जर्मनी में ही एक और है, इसका नाम है हर्ट्ज। ठीक है, आपसे कहेगा हर्ट्ज पर्वत कहां है, तो ये भी आपके जर्मनी में। और वॉजेज की बात करें तो वॉजेज जो है ये आपके फ्रांस में स्थित है। तो भैया ये तीनों जो है ये आपके भ्रंश पर्वत के विश्व में सबसे अच्छे उदाहरण माने जाते हैं। कौन कौन से माने जाते हैं? ब्लैक फॉरेस्ट, हर्ट्ज और वॉजेज। ठीक है, यहां पर आंसर क्या लग जाएगा? राइन नदी आपको याद रखना है। राइन नदी ऐसी नदी है जो भैया अंतरराष्ट्रीय सीमा का निर्माण करती है। आंसर क्या लग जाएगा? डी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो डी आंसर 20% लोगों का रहा। भाई कैसे विकेट से गिर गए हैं, कैसे विकेट से गिर गए? यहां पर तो एकदम लुटिया पाताल में चली गई है भैया। यहां पर 20% आंसर देने वालों में मेरे हीरे मेरे नगीने राज राणा, क्रिमिनल, रोशन, अंसिया, ए पंडित और ऋतिक, इनका आंसर भैया सबसे तेज और सबसे सटीक आया। चलिए जी अगला क्वेश्चन लगाते हैं यहां पर आपके सामने। बताइए विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? बताइए विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? जल्दी जल्दी बताइएगा भैया क्या आंसर होने वाला है। विश्व का सबसे ठंडा स्थान। अब भैया यहां पर ठंडा स्थान पूछा है तो फिर आप गर्म स्थान आप बता दो, है ना। विश्व का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? यहां पर सबसे ठंडा स्थान पूछा गया है, क्या आंसर लगा दोगे? बरखोयांस्क लगा दोगे साइबेरिया में। क्या लगा दोगे? बरखोयांस्क साइबेरिया जो है ये आपके विश्व का सबसे ठंडा स्थान है। सबसे गर्म स्थान कौन सा है? अभी तक एक भी आंसर नहीं आया मेरे पास। सबसे गर्म स्थान कौन सा है?
जल्दी से बताइएगा भैया। यहां पर आंसर देखते हैं डी कितने लोगों ने लगाया है, तो डी आंसर इक्यासी परसेंट लोगों का रहा। सबसे गर्म स्थान कौन सा है जल्दी से बताइएगा। बहुत बढ़िया, वॉकर ने बिल्कुल सही जवाब दिया है भैया, डेथ वैली यानी मृत घाटी यूएसए। मृत घाटी यूएसए में भैया सबसे ज्यादा टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है। इससे पहले आपको याद रखना है, इससे पहले सबसे गर्म स्थान जो था वो आपका अल अजीजिया हुआ करता था। कौन सा हुआ करता था? अल अजीजिया हुआ करता था, जो आपके सहारा मरुस्थल लीबिया में स्थित था, है ना। सहारा मरुस्थल अफ्रीका में लीबिया देश में स्थित था आपका अल अजीजिया, जो पहले यानी इससे पहले विश्व का सबसे गर्म स्थान था। क्लियर रहेगा सबको, आगे से याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर इसका देख लेते हैं, बता दिया ना। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए कौन सा विशेषण प्रस्तावना का भाग नहीं है, बताइए। लिबर्टी, टॉलरेंट, सोवरन, सेकुलर, क्या आंसर होने वाला है जल्दी से बताइएगा। जल्दी जल्दी बताएंगे भैया क्या आंसर होने वाला है। इनमें से कौन सा ऐसा टर्म है जो प्रस्तावना का भाग नहीं है? तो भैया आपको पता है आपकी प्रस्तावना में यहां पर स्वतंत्रता शब्द, संप्रभु शब्द और धर्मनिरपेक्ष शब्द, इन तीनों शब्दों का प्रयोग किया गया है, लेकिन सहिष्णु शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। भाई जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा किस आ, केस में, किस केस में संविधान को प्रस्तावना का भाग नहीं माना गया था। जल्दी से कमेंट करके बताओ। जब तक यहां पर आंसर देखते हैं बी कितने लोगों का रहा, तो बानवे परसेंट लोगों का आंसर बी रहा। हाँ भाई जल्दी से बताएं मुझे किस केस में यह कहा गया था कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। चलिए भैया यहां पर देखिए दो तो केस आपको याद रखने हैं। एक केस जो है वो आपके क्या कहलाता है, जिसमें आपके केशवानंद भारती दे रहे हैं कई लोग, केशवानंद भारती नहीं होगा, कई लोग गोलकनाथ भी दे रहे हैं। अरे नहीं भैया, ठीक है, यहां पर आपको एक केस याद रखना है, ठीक है, और वो केस आपका होगा, एक केस तो आपको याद रखना है प्रस्तावना के बारे में, ये आपका केशवानंद भारती केस है। कौन सा केस है ये? केशवानंद भारती केस, ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था। केशवानंद भारती केस उन्नीस सौ तिहत्तर में यह कहा गया था कि भैया प्रस्तावना संविधान का अभिन्न अंग है और उसमें परिवर्तन भी किया जा सकता है, लेकिन ऐसे किसी चेंज से आपकी संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर पर कोई असर नहीं पड़ना चाहिए। इससे पहले एक केस आया था आपके बेरूबारी केस। कौन सा केस था? बेरूबारी केस था 1960 में। बेरूबारी केस पहले आया था और बेरूबारी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है, इसी वजह से उसमें चेंजेस नहीं किए जा सकते। अच्छा भाई जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा प्रस्तावना को संविधान की आत्मा किसने कहा था? बताइए फटाफट से, प्रस्तावना को संविधान की आत्मा किसने कहा था?
बताइए फटाफट से, प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहने वाला कौन है? बहुत बढ़िया की, ठीक है, ठाकुरदास भार्गव। क्या नाम याद रखना है आपको? अगर आपसे पूछा जाए कि प्रस्तावना को संविधान की आत्मा किसने कहा था, तो ठाकुरदास भार्गव का नाम आपको याद रखना है, ठीक है। यहां पर एक और चीज मैं बता देता हूं कि संविधान की आत्मा में आपके आर्टिकल 32 को भी शामिल किया जाता है और अनुच्छेद 32 को संविधान की आत्मा कहने वाले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। अगर कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि क्वेश्चन आए आपसे कहे कि निम्न में से किसे संविधान की आत्मा कहा जाता है, ऑप्शन में आपको अनुच्छेद 32 और आपको प्रस्तावना दोनों दे रखा हो, तो आप आंसर अनुच्छेद 32 लगाइएगा। ये चीज आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या आंसर है इसका। सिस्मोग्राफ से क्या रिकॉर्ड किया जाता है? बताइए। सिस्मोग्राफ का प्रयोग इनमें से किसे मापने के लिए किया जाता है? क्या आंसर होने वाला है? फटाफट जल्दी जल्दी बताएंगे सभी बहादुर। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। यहां पर आपको याद रखना है भैया, सिस्मोग्राफ की अगर हम बात करें तो सिस्मोग्राफ को भैया हिंदी में आप भूकंप मापी यंत्र के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं इसको? भूकंप मापी यंत्र कहते हैं। यानी भूकंप के दौरान जो तरंगों की उत्पत्ति होती है उन तरंगों को मापने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है उसको सिस्मोग्राफ कहा जाता है। सिस्मोग्राफ के कई सारे प्रकार होते हैं और उनमें से सबसे प्रसिद्ध प्रकार जिसका सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है वो है आपका रिक्टर स्केल। रिक्टर स्केल जो है इसका प्रयोग सबसे ज्यादा किया जाता है। यहां पर अगर हम बात करें ऑप्शन की तो सिस्मोग्राफ से क्या निकाला जाता है, क्या मापा जाता है, तो अर्थक्वेक यानी कि भूकंप की तरंगों को मापा जाता है। आंसर हो जाएगा सी। कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया छियासी परसेंट लोगों का आंसर सी रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा माउंट एवरेस्ट कहां स्थित है? ये तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन आ गया भाई, हंड्रेड परसेंट में आंसर मिलेगा क्या? जल्दी जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होने वाला है। माउंट एवरेस्ट इनमें से कहां स्थित है? तो भैया माउंट एवरेस्ट की बात करें तो भैया ये तो सबको पता होगा कि माउंट एवरेस्ट कहां स्थित है, नेपाल में स्थित है। नेपाल में माउंट एवरेस्ट को क्या कहा जाता है? सागर माथा कहा जाता है। इसके अलावा माउंट एवरेस्ट को भैया तिब्बती भाषा में चेमा लुंगमा भी कहा जाता है। चेमा लुंगमा का अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है पर्वतों की रानी। ठीक है, इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है पर्वतों की रानी, है ना। यहां पर एक और चीज आप देखेगा कि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई में लगातार वृद्धि हो रही है। सुना होगा आप लोगों ने, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई में लगातार वृद्धि हो रही है, उसका कारण क्या है? तो यूरेशियन प्लेट जो है उसमें इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट लगातार, Indo Australian plate Eurasian plate के लगातार नीचे की तरफ धंस रही है।
उसकी वजह से हिमालय पर्वतमाला की ऊंचाई में लगातार वृद्धि हो रही है। अच्छा भैया एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, जल्दी से बताइएगा, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कहां स्थित है, कौन सी है, जल्दी से बताइएगा भाई। बहुत बढ़िया, यहां पर आपको याद रखना है एंडीज पर्वतमाला। कौन सा याद रखना है आपको? एंडीज पर्वतमाला। एंडीज पर्वतमाला जो आपके साउथ अमेरिका में स्थित है, ये आपके विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। जल्दी से कमेंट करके बताओ एंडीज की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? एंडीज पर्वतमाला, एंडीज रेंज की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो भैया सबसे ऊंची चोटी अगर पूछ ले तो आपको एंका का गुआ याद रखना है। क्या याद रखना है आपको? एंका का गुआ। एंका का गुआ जो आपके दक्षिण अमेरिका की भी सबसे ऊंची चोटी है, ये आपके एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है। अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि विश्व की सबसे ऊंची यानी कि सर्वाधिक ऊंचाई वाली चोटी, ऊंचाई वाली चोटियां रखने वाली पर्वत श्रृंखला कौन सी है, तो आपको हिमालय पर्वत का नाम याद रखना है। हिमालय पर्वत विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला मानी जाती है। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। डी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो डी आंसर यहां पर पचहत्तर परसेंट लोगों का। भाई जल्दी से कमेंट करके बताओ कंचनजंगा पर्वत कहां पर है? जल्दी से बताओ कंचनजंगा भारत में कहां स्थित है, किस राज्य में स्थित है कंचनजंगा? बहुत बढ़िया, अक्की, रियांसी, अंजलि, और कौन कौन है? चलिए भाई बहुत बढ़िया। आपके कंचनजंगा कहां पर स्थित होगा? तो कंचनजंगा आपके भारत के सिक्किम में स्थित है। ठीक है भैया, सिक्किम में। अभी आपको पता है भैया दो चार दिन पहले, दो तीन दिन पहले आपके जो भूकंप आया था, उस भूकंप के बाद सिक्किम में बाढ़ आ गई थी, है ना, क्योंकि तीस्ता नदी का जल स्तर अपने आप मतलब अचानक से बढ़ गया था। कारण क्या था कि भैया आपके ऊपर की ओर यानी पर्वतों पर आपके बादल फटे थे। बादल के फटने का मतलब क्या होता है, ये एक ज्योग्राफिकल टर्म है भाई, है ना, एक भौगोलिक ये आपका टर्म है जिसे हम बादल फटना कहते हैं। अब बादल फटने का मतलब ये थोड़ी है कि भैया कोई गुब्बारा है और गुब्बारा फूट गया, है ना, लेकिन स्थिति वैसी ही बनती है। होता क्या है, बादल फटने की घटना ज्यादातर हमेशा कहां होती है, तो बादल फटने की घटना हमेशा ज्यादातर पर्वतों पर होती है। कारण क्या है, तो इसके लिए आपको समझना पड़ेगा। देखो बादल बनते कैसे हैं, है ना, ये आपका सरफेस है, ये आपका धरातल है, ठीक है। धरातल पर आपको पता है भैया सूर्य के प्रकाश की किरणें नीचे आती हैं, है ना। जब सूर्य के प्रकाश की किरणें हमारी पृथ्वी पर नीचे की तरफ आती हैं तो इसके नीचे की तरफ आने से हमारी पृथ्वी का जल जो है वो भाप बनकर ऊपर की तरफ उठता है। यानी कि ये क्या है, तो ये आपके वाटर वेपर है, मतलब जलवाष्प, ठीक है। क्या है ये? ये आपका जलवाष्प है। जलवाष्प ऊपर की तरफ उठने लगता है। जब जलवाष्प ऊपर की तरफ उठने लगता है तो हमारे ऊपर यानी वायुमंडल में, वायुमंडल में भैया आपके जो धूल और धुएं के कण पाए जाते हैं, यानी ये क्या है? ये आपके डस्ट पार्टिकल हैं, है ना। डस्ट पार्टिकल मतलब धूल और धुएं के कण हैं। इनको आप लोग आर्द्रता ग्राही केंद्र भी कहते हो, ह्यूमिडिटी कैप्चर सेंटर भी कहते हो इनको। तो होता यह है कि ये वाटर वेपर जो ऊपर की तरफ उठती है तो ऊपर की तरफ उठने पर इसमें क्या होगा, धीरे धीरे इसके टेम्परेचर में कमी आएगी। टेम्परेचर में कमी आएगी तो ये जो वाटर वेपर है वो इनके चारों तरफ इकट्ठा होना शुरू कर देगी, और जब ये यहां पर इकट्ठा होना शुरू कर देगी कंडेंसेशन से, संघनन से, तो उससे क्या बन जाएगा, बादल बन जाएगा। बादल आपके लगातार तैरते रहते हैं, चलते रहते हैं, है ना, और ऊंचाई यानी कि जब तक ये हल्के रहते हैं तब तक इनकी ऊंचाई बढ़ती रहती है। कभी कभी पर्वतों पर, ये पर्वतों के बीच में फंस जाते हैं और वहां पर क्या होता है कि यहां पर इन बादलों की आर्द्रता अधिक होने के कारण, ह्यूमिडिटी अधिक होने के कारण होगा क्या कि यहां से बारिश होना शुरू हो जाएगा। और जब ये बारिश होना शुरू होगा तो एक ही जगह पर लगातार लंबे समय तक, एक ही जगह पर अगर लगातार बहुत बड़ी मात्रा में वर्षा होती है तो उसी को बादल का फटना कहते हैं। ठीक है भैया, चलिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है, देखते हैं क्या आंसर होने वाला है। ये रहा अगला क्वेश्चन, मूंगा रेशम किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? बताएं फटाफट से। मूंगा रेशम, मूंगा रेशम, रवि मिश्रा पॉलिटी का क्वेश्चन बिल्कुल कराएंगे रवि जी, सारे क्वेश्चन है, मिक्स क्वेश्चन है, पॉलिटी भी है, ज्योग्राफी है, सब चीज है यहां पर। ठीक है, चलिए यहां पर मूंगा रेशम पूछ रहा है, मूंगा रेशम के लिए कौन सा राज्य प्रसिद्ध है? तो भैया यहां पर आपको याद रखना है मूंगा रेशम कहां का प्रसिद्ध है, असम राज्य का मूंगा रेशम भैया प्रसिद्ध है, ये आपको याद रखना है। आंसर यहां पर क्या लगने वाला है, बी आंसर लगने वाला है। और देख लेते हैं भाई बी आंसर लगाने वालों की संख्या क्या रही, तो अठासी परसेंट का बी आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय इनमें से किस जगह पर स्थित है? कोलकाता में है, नई दिल्ली में है, प्रयागराज में है, मुंबई में है। बताइए क्या आंसर होने वाला है जी। नेहरू मेमोरियल म्यूजियम जो है ये कहां स्थित है? बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, शानदार, जानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद मेरे बहादुरों। यहां पर आपको याद रखना है न्यू दिल्ली यानी नई दिल्ली। नई दिल्ली में भैया आपके नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय स्थित है। यानी यहां पर आंसर क्या लगने वाला है, बी आंसर कितने लोगों ने लगाया, तो अट्ठासी परसेंट का आंसर बी रहा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ये रहा, पृथ्वी के धरातल से ऊपर की ओर वायुमंडल के विभिन्न स्तरों का सही अनुक्रम बताएं। बताइए भैया क्या आंसर होगा इसका।
वायुमंडल की परतों को आपको क्रम में लगाना है। यहां पर क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, आयन मंडल और फिर मध्य मंडल। दूसरा दे रखा है क्षोभ मंडल, ओ समताप मंडल, क्षोभ मंडल, आयन मंडल, मध्य मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। तो यहां पर देखिएगा भैया वायुमंडल की परतों के बारे में मैं आपको बता देता हूं, है ना। अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं तो ऐसे भैया ये आपका पृथ्वी है ना, और यहां पर आपके भैया क्या है, इसके चारों तरफ आपको इस तरीके से वायुमंडल की परतें पाई जाती हैं, ठीक है। तो भैया जो सबसे पहली परत है, इस पहली परत को क्या कहा जाता है, तो इसको आप लोग ट्रोपोस्फीयर के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं इसको? इसको आप ट्रोपोस्फीयर के नाम से जानते हैं, या इसको आप क्षोभ मंडल भी कहते हैं, ठीक है भैया, क्षोभ मंडल भी कहते हैं। क्षोभ मंडल में क्या होता है, तो याद रखिएगा भैया क्षोभ मंडल में मौसम की सभी घटनाएं घटित होती हैं, है ना। जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो कहां होती हैं, क्षोभ मंडल में होती हैं। मतलब बादलों का बनना, बारिश का गिरना, बारिश पड़ना, या फिर आपके बिजली का कड़कना, ये सब कहां होता है, क्षोभ मंडल में होता है, ठीक है। इसके बाद ऊपर की तरफ चलोगे तो दूसरा मंडल आ जाएगा, है ना। इसके ऊपर आप देखोगे तो दूसरा मंडल आ जाएगा, और ये दूसरा मंडल जो है इसको क्या नाम दिया जाता है, तो आपको याद रखना है ये दूसरा मंडल आपके स्ट्रेटोस्फीयर कहलाता है। क्या कहलाता है ये? ये आपका स्ट्रेटोस्फीयर कहलाता है, या इसको आप समताप मंडल के नाम से भी जानते हो। भाई नाम से पता पड़ रहा है समताप मंडल में टेम्परेचर जो होता है वो लगभग लगभग स्थिर हो जाता है, ना तो बढ़ता है ना घटता है। और इसी वजह से यहां पर एक क्वेश्चन बनता है कि भैया जो वायुयान होते हैं, जेट प्लेन होते हैं, वो कहां उड़ाए जाते हैं? तो जेट प्लेन कहां उड़ाए जाते हैं? समताप मंडल में उड़ाए जाते हैं। समताप मंडल के ऊपरी हिस्से में यहां पर भैया एक गैस पाई जाती है, एक गैस की परत पाई जाती है, ठीक है। समताप मंडल के ऊपरी हिस्से में आपके एक गैस की परत पाई जाती है और ये है आपकी ओजोन, ठीक है। कौन सी लेयर है ये? ओजोन लेयर है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है ओजोन परत कहां पाई जाती है, ठीक है। क्या आएगा आपसे? आपसे कहेगा ओजोन परत कहां पाई जाती है, तो आपको याद रखना है ओजोन परत समताप मंडल के ऊपरी भाग में पाई जाती है। ओजोन की बात करें तो ओजोन परत आपके सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों से हमारी रक्षा करती है। उसके अलावा ओजोन परत जो है, उस ओजोन परत में पृथ्वी से जो भैया सीएफसी गैस क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलती है, वो ओजोन परत की डेंसिटी में कमी ला रही है, है ना। और ओजोन परत की सांद्रता या घनत्व में कमी आना, यही कहलाता है ओजोन परत में छिद्र। और ऐसा पहला छिद्र अंटार्कटिका महाद्वीप पर देखा गया। ओजोन की मात्रा या घनत्व को मापने के लिए डॉबसन इकाई का प्रयोग किया जाता है। किसका किया जाता है? डॉबसन नामक इकाई का। अगला यहां पर देखिएगा, इसके ऊपर की तरफ बढ़ोगे तो आपके वायुमंडल की अगली परत आ जाएगी।
और भैया वायुमंडल की ये जो अगली परत है इसको आप क्या कहते हो? तो ये कहलाती है मीजोस्फीयर। क्या कहलाती है भैया? ये मीजोस्फीयर कहलाती है, या इसको आप मध्य मंडल के नाम से भी जानते हो। क्या कहते हो इसे? मध्य मंडल के नाम से भी जानते हो। यहां पर भैया टेम्परेचर में कमी आने लगती है और हमारी पृथ्वी का सबसे ठंडा मंडल वो आपके मध्य मंडल है। इसके बाद अगली परत आपकी लगती है और ये जो अगली परत है इसे क्या कहा जाता है? तो ये अगली परत आपकी आइनोस्फीयर कहलाती है। क्या कहलाती है ये आपकी? आइनोस्फीयर कहलाती है, या इसी को आप थर्मोस्फीयर के नाम से भी जानते हैं। क्या कहते हैं इसको? थर्मोस्फीयर भी कहते हैं। मतलब इसको आप आयन मंडल भी कह सकते हो या आप इसे ताप मंडल भी कह सकते हो। ताप मंडल की बात करें, आयनोस्फीयर की बात करें, तो हमारी पृथ्वी के वायुमंडल की सबसे गर्म परत जो होती है वो आपकी आयन मंडल या ताप मंडल होती है। इसके अलावा आयन मंडल में पृथ्वी से छोड़ी जाने वाले, है ना, आपकी पृथ्वी से छोड़े जाने वाले कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो होते हैं, संचार उपग्रह जो होते हैं, वो संचार उपग्रह आयन मंडल में ही स्थापित किए जाते हैं। इसके अलावा आयन मंडल में ही आपके अरोरा बोरियलिस और अरोरा ऑस्ट्रेलिस, मतलब सुमेर ज्योति और कुमेर ज्योति की घटना घटित होती है। और इसके ऊपर की तरफ अगर आप निकल जाओगे तो हमारी पृथ्वी का भैया अगला मंडल आ जाएगा वायुमंडल का, और ये वायुमंडल का अगला मंडल आपका क्या कहलाता है? तो इसको आप एक्सोस्फीयर के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं इसको? एक्सोस्फीयर, या इसको आप बाह्य मंडल के नाम से जानते हो। ठीक है भैया। और अगर बाह्य मंडल से ऊपर की तरफ मिल गए, ऊपर की तरफ जाते हैं, तो वहां पर क्या हो जाएगा? फिर वहां पर भैया ईश्वर से मुलाकात हो जाएगी, यानी क्या प्रारंभ हो जाएगा? तो ये आपका ब्रह्मांड प्रारंभ हो जाएगा। तो आपसे अगर क्वेश्चन आता है कि पृथ्वी की परतें या वायुमंडल की परतें कौन कौन सी हैं और उनका क्रम क्या है, तो आप ये क्रम बता सकते हैं। भाई सब लोगों को समझ में आया नहीं आया? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताइएगा। सब लोगों को समझ में आया नहीं आया? क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं क्या है। तो यहां पर क्वेश्चन का आंसर आपका लग जाएगा सी। ठीक है, क्या आंसर लग जाएगा? C answer. सी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो सी आंसर लगाने वाले छिहत्तर परसेंट लोग रहे। भाई सब लोगों को समझ में आया नहीं आया? जल्दी से एक बार बताइएगा। बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन लगा दें। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, देखिएगा बताइएगा क्या आंसर होगा इसका। ये रहा अगला क्वेश्चन, रक्त के थक्का जमने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? बताइए, रक्त के थक्का जमने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? कोagulation कहा जाता है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कहलाता है, या हीमोफीलिया कहलाता है, या होमोफोबिया कहलाता है? बताइए क्या आंसर होने वाला है।
जी। तो भैया यहां पर एक चीज पर गौर करिएगा, रक्त के थक्का जमने की प्रक्रिया आपकी भैया रक्त के थक्का जमने में आपको पता है विटामिन के मदद करता है, ठीक है। और रक्त के थक्का जमने की प्रक्रिया को कोगुलेशन नाम से जाना जाता है। क्या कहते हैं इसको? स्कंदन नाम दिया जाता है, कोगुलेशन नाम दिया जाता है रक्त के थक्का जमने की प्रक्रिया को। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर। ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो साठ परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा, भारत सरकार ने ऑपरेशन पोलो के कूट नाम से 1948 में किसका विलय किया था? बताइए। ऑपरेशन पोलो ये किस चीज के लिए चलाया गया था, किसके विलय के लिए चलाया गया था? तो भाई ये तो मेरे हिसाब से सब लोगों को पता होना चाहिए, ऑपरेशन पोलो जो 1948 में चलाया गया था, है ना। तो भैया यहां पर आपके हैदराबाद राज्य को मिलाने में, है ना भैया, आपको पता है जब हम लोग आजाद हुए थे तो आजादी के बाद आपके भारत को एक संघ बनाना था, यूनियन बनाना था, तो राजा महाराजा जो हुआ करते थे, उनके राज्य हुआ करते थे, उनको समाप्त करना था। लेकिन तीन ऐसे राज्य थे, तीन ऐसी रियासतें थी जिन्होंने भारत में मिलने से मना कर दिया था। एक थी आपकी जम्मू कश्मीर, एक था आपका जूनागढ़ और एक था आपका हैदराबाद, ठीक है। जम्मू कश्मीर, जूनागढ़ और हैदराबाद, इन तीनों ने मिलने से मना कर दिया था। बाद में भैया आपको पता है सरदार वल्लभ भाई पटेल के प्रयासों से, ठीक है, जम्मू कश्मीर जो था, जम्मू कश्मीर को मिलाया गया किस तरीके से? तो भैया जम्मू कश्मीर को मिलाने के लिए विलय पत्र पर हस्ताक्षर कराए गए, जूनागढ़ को मिलाने के लिए जनमत संग्रह कराया गया और हैदराबाद को युद्ध प्रक्रिया के द्वारा मिलाया गया, ठीक है। यहां पर क्या आंसर हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया है? तो छियानवे परसेंट। अगला क्वेश्चन बताइएगा क्या होगा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मानवों की तस्करी और जबरन श्रम पर रोक है? बताइए। Which article of Indian Constitution prohibits uh, trafficking in human beings and forced labor? बताइए क्या आंसर होगा। मानव तस्करी और जबरन श्रम, मतलब किसी व्यक्ति से जबरदस्ती काम कराना या किसी इंसान को खरीदने और बेचने पर रोक, कौन सा अनुच्छेद लगाता है? तो भैया यहां पर आपको आर्टिकल 23 याद रखना है। अनुच्छेद 23 ये कहता है कि मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध, मतलब किसी इंसान को खरीदा बेचा नहीं जा सकता। और इसके अलावा आपको याद रखना है कि भैया किसी व्यक्ति से जबरदस्ती कार्य नहीं कराया जा सकता। इसके अलावा अनुच्छेद 24 की बात करें, यह भी एग्जाम में खूब पूछता है, तो अनुच्छेद 14 जो है, 24 जो है, वो अनुच्छेद 24 आपसे ये कहता है कि भैया बच्चों के बच्चों के फैक्ट्री इत्यादि में लगाने पर रोक, है ना, मतलब कि कारखानों में बच्चों को लगाया नहीं जा सकता, ठीक है। तो यहां पर आंसर आर्टिकल 23 और आर्टिकल 24 दोनों याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
अगला यहां पर देखिए आर्टिकल 25 की बात करें तो आर्टिकल 25 ये कहता है कि आपको किसी भी धर्म को अपनाने की, उस धर्म के अनुसार व्यवहार करने की और उसका प्रचार प्रसार करने की स्वतंत्रता, ये आर्टिकल 25 आपको देता है। अनुच्छेद 5 जो है ये आपके नागरिकता से संबंधित है और आर्टिकल 13 जो है वो ये कहता है कि पार्लियामेंट ऐसा कोई भी कानून नहीं बनाएगी जो मूल अधिकारों को सीमित करता हो। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं भैया। यहां पर क्या आंसर होगा? बी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो भैया बानवे परसेंट का आंसर बी रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन एक संवैधानिक निकाय नहीं है? बताइए इनमें से कौन सी एक <clears throat> संवैधानिक निकाय नहीं है? भाई देखो संवैधानिक निकाय से मतलब क्या होता है? मतलब ऐसा कोई बॉडी, ऐसा कोई निकाय जिसका उल्लेख संविधान में किया गया है या संविधान के किसी अनुच्छेद में किया गया है, उनको संवैधानिक निकाय कहते हैं। और यदि किसी भी निकाय या किसी संस्था का गठन अगर पार्लियामेंट के बनाए गए किसी एक्ट से हुआ है तो उनको फिर वैधानिक निकाय, स्टैट्यूटरी बॉडी कहा जाता है। यहां पर देखिए वित्त आयोग, वित्त आयोग का गठन आपको पता ही है, आपके संविधान के आर्टिकल 280 अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग के गठन का उल्लेख है। आपको पता है भैया कि आपके राष्ट्रपति पांच वर्षों के लिए वित्त आयोग का गठन करते हैं। वित्त आयोग का गठन क्यों किया जाता है? तो आपको याद रखना है कि केंद्र और राज्यों के बीच में, केंद्र और राज्यों के बीच में राजस्व बंटवारे के लिए, यानी revenue distribution, revenue distribution between centre and state, इसके लिए आपके वित्त आयोग का गठन किया जाता है, है ना। यहां पर अगर हम बात करते हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की, तो भैया आपको यहां पर देखो याद रखना है आर्टिकल 338, आपको याद रखना है आर्टिकल 338 ए और आपको याद रखना है आर्टिकल 338 बी, है ना। अगर हम 338 की बात करते हैं तो ये एनसीएससी की बात करता है। ये क्या है? National council for schedule caste, ठीक है, national council for schedule caste यानी राष्ट्रीय, है ना, आपके अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग। ऐसे ही 338 ए की बात करें तो ये एनसीएसटी की बात करता है, national council for schedule tribe, मतलब अनुसूचित जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग। और अगर हम बात करते हैं 338 बी की, तो ये आपसे एनसीबीसी यानी national council for backward classes की बात करता है, यानी पिछड़े वर्ग के लिए राष्ट्रीय आयोग। इसी तरीके से चुनाव आयोग का उल्लेख किसमें है? तो चुनाव आयोग का उल्लेख आर्टिकल 324 में है। लेकिन नीति आयोग जो है, नीति आयोग का उल्लेख आपके संविधान में नहीं किया गया। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताओ नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है जल्दी से बताइएगा। उमेश कुमार सर मेरा नाम ले लो एक बार। अच्छा जी बिल्कुल जी, आपका नाम ले लिया है उमेश कुमार जी हमने।
चलिए आगे चले। हाँ बिल्कुल, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लगाएं, उससे पहले आंसर देख लो। बी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो भाई बी आंसर इक्यानवे परसेंट लोगों का रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, अमरावती स्तूप भारत के किस राज्य में है? बताइए, अमरावती स्तूप भारत के किस राज्य में है? जल्दी से बताइएगा, बताइए फटाफट से जल्दी से। अमरावती स्तूप भारत के किस राज्य में स्थित है? बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, शानदार, जानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद मेरे बहादुरों। यहां पर आपको याद रखना है अमरावती स्तूप अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको आंध्र प्रदेश राज्य याद रखना है। कौन सा याद रखना है आपको? आंध्र प्रदेश राज्य आपको याद रखना है। आंसर क्या हो जाएगा? सी आंसर हो जाएगा। सी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो पचहत्तर परसेंट। भाई एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, जल्दी से छाप के बताओ, जल्दी से छाप के बताएंगे कि भारत में मान्यता प्राप्त बंदरगाहों की संख्या कितनी है? जल्दी से कमेंट करके बताएं, है ना। सर्टिफाइड पोर्ट भारत में कितने हैं? क्या आंसर होने वाला है जल्दी से बताइएगा। चलिए बहुत बढ़िया, है ना। भारत में मान्यता प्राप्त जो बंदरगाह हैं उन बंदरगाहों की संख्या कितनी है भैया? तेरह, है ना। तो भैया इन बंदरगाहों के बारे में भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो भैया इनके बारे में भी थोड़ा सा मैं आपको बता दे रहा हूं जिससे आपको याद रहे। तो भैया ये है हमारा भारतवर्ष, हमारा भारत, अपना भारत, सबका भारत, प्यारा भारत, ठीक है। तो भारतवर्ष का एक छोटा सा छवि चित्र यहां पर हमने ले लिया है। अगर हम भैया यहां पर बंदरगाहों की बात कर रहे हैं तो भैया सबसे पहले गुजरात में जो बंदरगाह है इसका नाम मेरे साथ साथ बोलते चलिएगा। गुजरात में कौन सा बंदरगाह है जल्दी से कमेंट करके बताओ। गुजरात में कौन सा बंदरगाह है जल्दी से कमेंट करके बताओ बहादुरों। गुजरात में कौन सा बंदरगाह है? बहुत बढ़िया, गुजरात में कौन सा है भैया? कांडला बंदरगाह है। कौन सा है? कांडला बंदरगाह, ठीक है। इसके अलावा महाराष्ट्र में आ जाओ तो महाराष्ट्र में सबसे पहले कौन सा पड़ेगा? मुंबई, मुंबई बंदरगाह। मुंबई के बाद ही आपका पड़ेगा जिसको आप कहते हैं नहावा सेवा बंदरगाह। नहावा सेवा बंदरगाह जिसको आप लोग जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा भैया फिर गोवा में आ जाओ तो गोवा में कौन सा पड़ेगा? तो गोवा में पड़ता है मार्मू गोवा, ठीक है। मार्मू गांव लिखा रहता है या मार्मू गोवा, ये कहां पर है? आपके गोवा में स्थित है। इसी तरीके से भैया अगर हम बात करते हैं कर्नाटक की, तो कर्नाटक में कौन सा हो जाएगा? तो ये आपका बेंगलुरु हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बेंगलुरु हो जाएगा। इसके अलावा आपको पता है केरल में चले आए तो केरल में जो बंदरगाह आपको प्राप्त होगा वो कौन सा होगा? कोच्चि होगा, ठीक है। इधर की तरफ आ जाओ तो भैया यहां पर अगर हम बंगाल की बात करते हैं तो बंगाल में आपको पता है कोलकाता बंदरगाह या हल्दिया बंदरगाह, ठीक है। कोलकाता या फिर आपको हल्दिया याद रखना है, कोलकाता या हल्दिया आपको याद रखना है। अगर उड़ीसा की बात करते हैं तो उड़ीसा में आपका कौन सा है? पारादीप स्थित है।
अगर आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश में कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश में विशाखापत्तनम स्थित है। कौन सा है? विशाखापत्तनम कहां पर है? आंध्र प्रदेश। इसके अलावा आपको तीन और याद रखने हैं। तीन कौन कौन से? एक है आपका चेन्नई बंदरगाह, चेन्नई, एक है आपका एन्नौर बंदरगाह और एक है आपका तूतीकोरिन बंदरगाह। तो ये तीनों आपके कहां पर हैं? तो ये आपके तमिलनाडु राज्य में स्थित हैं। अब आप कहोगे सर ये तो केवल बारह हुए, तेरहवां कौन सा है? तो तेरहवां बंदरगाह आपके कहां? अंडमान निकोबार में स्थित है और ये आपका पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह है। आ गया समझ में? सभी लोगों को क्लियर है या नहीं? एक बार जल्दी से ओके की रिपोर्ट दें। सभी लोगों को क्लियर है या नहीं? जल्दी से एक बार ओके की रिपोर्ट दें, फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं। चले, बहुत बढ़िया भाई, आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। ये रहा भैया अगला क्वेश्चन, जल्दी से बताएं, रण उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? जल्दी से बताओ, रण उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, गुजरात में या राजस्थान में? बताइए, रण उत्सव कहां मनाया जाता है? तो भाई ये तो देखो आंसर जो है वो क्वेश्चन में ही छिपा हुआ है, क्योंकि हमें पता है भैया गुजरात में ही कच्छ का रण स्थित है, तो वहां से अंदाजा लगा दोगे आप, है ना, दोनों को मिलाकर याद रख सकते हो। तो रण उत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो आपको गुजरात राज्य याद रखना है। कौन सा याद रखना है? गुजरात राज्य में रण उत्सव मनाया जाता है, है ना। जहां पर आंसर क्या हो जाएगा? सी आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया? तो उनहत्तर परसेंट लोगों का सी आंसर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, a brief story of time, ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? A brief story of time लिखने वाले का नाम बताएं। John Green, J K Rowling, Suzanne Collins या फिर आपके स्टीफन हॉकिंग। क्या आंसर होने वाला है? जल्दी से बताइएगा भैया। A brief story of time को लिखने वाले कौन हैं? तो यहां पर किसका नाम याद रखना है भैया? ग्रेट साइंटिस्ट, महान वैज्ञानिक कौन? स्टीफन हॉकिंग। ठीक है, स्टीफन हॉकिंग जो है उनके द्वारा भैया प्रसिद्ध पुस्तक a brief story of time को लिखा गया। आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर। कितने लोगों ने लगाया? तो छिहत्तर परसेंट का डी आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए सीवी रमन के योगदान को मनाने के लिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? बताइए, सीवी रमन के योगदान को देखने के लिए, योगदान को आ, मनाने के लिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को, चौदह फरवरी को, उन्नीस दिसंबर को, सोलह नवंबर को। अब कोई आंसर चौदह फरवरी नहीं लगाएगा, समझ लेना वरना है, कोई आंसर चौदह फरवरी मत लगा देना बस, ठीक है। क्या आंसर होने वाला है? तो भैया सीवी रमन के द्वारा आपको पता है रमन प्रभाव की खोज की गई थी, रमन इफेक्ट की खोज की गई थी, और उनके इस योगदान को भैया मनाने के लिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को मनाया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो 90 परसेंट का आंसर ए रहा है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताएं विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? बताइए भाई, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? क्या आंसर होने वाला है? फटाफट बताइएगा भैया, जल्दी जल्दी बताइएगा। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन में 5 अप्रैल, 5 मई, 5 जून, 5 मार्च दे रखा है। तो भैया ये तो कंफर्म है कि 5 तो है ही है, और 5 में क्या है? तो 5 जून है। प्रतिवर्ष 5 जून के दिन विश्व पर्यावरण दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे को मनाया जाता है। आंसर सी लगाओ, कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया छियासी परसेंट लोगों का आंसर सी रहा। अच्छा भैया जल्दी से कमेंट करके बताओ विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट से जल्दी से कमेंट करके बताओ विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट से जल्दी से बताइएगा। बहुत बढ़िया भाई, क्या अक्की ने आंसर दे दिया, रियांसी ने आंसर दे दिया, और ये गए हैं आपके के रन ने भी आंसर दिया है, योगेंद्र ने भी आंसर दिया है। बहुत बढ़िया, काफी सारे लोगों ने आंसर दिया भैया। चार फरवरी, प्रतिवर्ष चार फरवरी के दिन विश्व कैंसर दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताएं निम्न में से कौन भारत के जुड़वा शहर नहीं है? बताइए, जुड़वा शहर, ट्विन सिटी, इनमें से कौन से नहीं है? देखो भैया जुड़वा शहर का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो एक चीज समझिएगा, ऐसे दो शहर जो एक दूसरे पर डिपेंड हो, है ना, ऐसे शहर जो एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं या एक दूसरे से सटे हुए होते हैं और एक दूसरे की पूर्ति करते हैं, तो उनको आप जुड़वा शहर कहते हो। और यहां पर आपको याद रखना है अहमदाबाद और गांधीनगर, ये दोनों जुड़वा शहर हैं। हुबली और धारवाड़ ये भी हैं, कटक और भुवनेश्वर भी हैं, लेकिन त्रिशूर है ना, त्रिशूर और तिरुवल्ला, त्रिशूर और तिरुवल्ला ये आपके जुड़वा शहर नहीं है। आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? सी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो भैया लो जी, केवल 26 परसेंट का सी आंसर रहा। अब तो बताना पड़ेगा ये 26 परसेंट में हीरे और नगीने कौन कौन है। तो प्रियांशु है, करमवीर है, नीतीश है, छवि सिंह, शिवानी मिश्रा और अमन गौरव। चलिए जी अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताएं जयप्रकाश नारायण लोकप्रिय रूप से किस नाम से जाने जाते हैं? बताइए, जयप्रकाश नारायण को लोकप्रिय रूप से किस नाम से जाना जाता है?
जयप्रकाश नारायण को लोकप्रिय रूप से क्या कहा जाता है? भैया देशबंधु किसे कहते हैं? तो देशबंधु कहा जाता है चितरंजन दास जी को। किसको कहते हैं? चितरंजन दास, ठीक है। दीन बंधु किसको कहा जाता है? तो आपको याद रखना है दीन बंधु कहा जाता है सी एफ एंड्रयूज को। किसे कहा जाता है? सी एफ एंड्रयूज जो हैं उनको आप लोग दीन बंधु कहते हैं। और अगर हम बात करते हैं जयप्रकाश नारायण की, तो इनको लोकनायक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इनको लोकनायक कहा जाता है, ठीक है। ये चीज आपको याद रखना है, लोकनायक इनको कहा जाता है किसको? जय आपके जयप्रकाश नारायण को, ठीक है। यहां तक क्लियर है सब लोगों को? तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसका हो जाएगा ए। कितने लोगों ने लगाया है? तो छिहत्तर परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा इनमें से किसे आंध्र केसरी के नाम से भी जाना जाता है? बताइए इनमें से किसे आंध्र केसरी के नाम से भी जाना जाता है? उमेश कुमार जी कह रहे हैं कि मेरा नाम ले लोगे सर 200 प्लस हो जाएगा। अच्छा जी <laughs> चलिए जी, बढ़िया बात है उमेश कुमार जी। लेकिन देखिएगा यहां पर मुझे अपने बहादुरों पर पूरा विश्वास है, ये लोग यहां पर लगातार बने हुए हैं। मेरे हिसाब से क्लास भी सब लोगों को अच्छा लग रहा होगा, मेरे हिसाब से क्लास भी सबको अच्छा लग रहा होगा, क्वेश्चन भी सबको अच्छे लग रहे होंगे। मैं काफी छांट छांट कर क्वेश्चन आपके लिए लाया हूं, ठीक है। चलिए जी, यहां पर देखते हैं भैया क्या आंसर होने वाला है कि निम्नलिखित में से किसे आंध्र केसरी के नाम से जाना जाता है। तो भैया याद रखिएगा कि आंध्र केसरी के नाम से किसे जाना जाता है, तो भैया यहां पर टी प्रकाशम का नाम याद रखना है, ठीक है। टी प्रकाशम को आंध्र केसरी कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। यहां पर खान अब्दुल गफ्फार खान की बात करें तो आपको याद रखना है इनको आप सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हो। क्या कहते हो इनको? इनको आप सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हो। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने ए आंसर लगाया? तो भाई यहां पर तिरासी परसेंट लोगों का आंसर ए रहा है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए आंख में प्रकाश की किरणें बाहरी पारदर्शी संरचना के माध्यम से आंख के सामने स्थित नामक अंग से प्रवेश करती हैं। कहां से प्रवेश करती हैं प्रकाश की किरणें? लेंस, आइरिस, कॉर्निया, ऑप्टिक तंत्रिका। बताइए क्या आंसर होने वाला है, जल्दी से बताइएगा भैया, जल्दी जल्दी आंसर देंगे। आंख में भैया कौन सा भाग है जहां से होकर प्रकाश की किरणें आपके आंख में प्रवेश करती हैं? और एक क्वेश्चन मैं आपको दे देता हूं, जल्दी से मुझे छाप के बताइएगा कि भैया जो प्रतिबिंब बनता है आंख में, जो वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो कहां बनता है? ठीक है, तो यहां पर क्या आंसर हो जाएगा? कॉर्निया आंसर हो जाएगा। कॉर्निया से होकर प्रकाश की किरणें आंख में प्रवेश करती हैं। सी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो सतहत्तर परसेंट का आंसर सी रहा। अगला क्वेश्चन, हाँ जी भैया, रेटिना, बहुत बढ़िया। प्रतिबिंब कहां पर बनता है? तो प्रतिबिंब आपको क्या बताना है? रेटिना पर जाकर प्रतिबिंब बनेगा।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा प्रेस बायोपिया को सही करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला लेंस कौन सा है, है ना। प्रेस बायोपिया, प्रेस बायोपिया, तो इस रोग को क्या कहा जाता है? तो भैया इस रोग को जरांधता के नाम से जाना जाता है, ठीक है, जरांधता कहते हैं, या इसी को आप ओल्ड एज साइट के नाम से भी जानते हो। क्या कहते हो इसको? ओल्ड एज साइट के नाम से भी जानते हो, है ना। मतलब ये जो रोग होता है प्रेस बायोपिया, ये ज्यादातर भैया जो उम्र ज्यादा होती है, बूढ़े लोग जो होते हैं उनमें होने वाला रोग है, है ना। उनमें होता क्या है कि भैया उनको पास और दूर दोनों का ही स्पष्ट नहीं दिखाई देता, मतलब उन्हें दूर दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष दोनों ही हो जाते हैं, और उस कारण उनके लिए जो लेंस प्रयोग किया जाता है उसे बाईफोकल लेंस या फिर उभयतलीय लेंस के नाम से जाना जाता है। आंसर क्या लगाना है? ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो भैया 50% का आंसर ए रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा हिम तेंदुओं का घर हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहां स्थित है? जल्दी से बताओ, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? जल्दी से बताइएगा, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? चलिए यहां पर एक क्वेश्चन मैं आपसे और पूछ लेता हूं, जब तक उसे छापिएगा। पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? पिन घाटी, पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? जब तक छापो जब तक इसका आंसर देख ले। हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित होगा? तो भैया लद्दाख के क्षेत्र में, है ना। ये भैया किसके लिए फेमस है? तो ये हिम तेंदुओं के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। हिम तेंदुआ जिनको स्नो लियोपार्ड के नाम से जाना जाता है, और ये हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? तो ये लद्दाख में स्थित है। इसके अलावा पिन घाटी अगर पूछे तो पिन घाटी कहां पर है? हिमाचल में स्थित है, ठीक है। अगर इसी की जगह पर शांत घाटी पूछ ले, शांत घाटी कहां पर है? तो शांत घाटी आपके केरल में है। अगर इसी के साथ में आपसे पूछ ले भैया फूलों की घाटी कहां पर स्थित है, तो फूलों की घाटी आपको बताना है, ये आपके उत्तराखंड राज्य में स्थित है, ठीक है भैया। यहां पर क्या आंसर हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने डी आंसर लगाया? तो डी आंसर लगाने वाले तिहत्तर परसेंट विद्यार्थी हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, बताइए भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान का मुख्यालय कहां पर है? The headquarter of the Indian Institute of Astrophysics is located कहां पर है भाई? शिलोंग में है, इंदौर में है, नैनीताल में है, बेंगलोर में है। क्या आंसर होने वाला है? चलिए जी बताइए क्या आंसर होने वाला है। भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान इनमें से किस स्थान पर है?
तो भैया क्या आंसर लगाने वाले हैं आप? तो सही आंसर याद रखिएगा, इसका क्या होने वाला है? बेंगलोर होने वाला है। ठीक है, क्या हो जाएगा? बेंगलोर हो जाएगा। बेंगलोर में आपके क्या है? भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान का हेडक्वार्टर। आंसर डी कितने लोगों ने लगाया भाई? तो सड़सठ परसेंट का डी आंसर रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किस शासक ने वर्ष ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी को पराजित किया था? बताइए, ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी को पराजित करने वाला कौन था? जल्दी जल्दी बताइएगा भैया। भैया यहां पर इतिहास के मैं आपको महत्वपूर्ण युद्ध बता रहा हूं, ठीक है, इतिहास के महत्वपूर्ण युद्ध मैं आपको बता रहा हूं, बीच बीच में आपको भी कोई याद आते रहे तो बताते रहिएगा। ग्यारह सौ इक्यानवे में बात करें तो ग्यारह सौ इक्यानवे में जो युद्ध हुआ था ये था आपका तराइन का युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। इस तराइन के प्रथम युद्ध में आपको पता है जो मोहम्मद गौरी था उसे पृथ्वीराज चौहान के द्वारा हराया गया। लेकिन भैया ग्यारह सौ बानवे में ही तो आपके मोहम्मद गौरी ने दोबारा आक्रमण किया और तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ और इस द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की हार हुई और मोहम्मद गौरी की विजय हुई। इसके बाद ग्यारह सौ चौरानवे में मोहम्मद गौरी ने फिर आक्रमण किया और आपको याद रखना है मोहम्मद गौरी और आपके जयचंद के बीच प्रसिद्ध चंदावर का युद्ध हुआ। कौन सा युद्ध हुआ था? चंदावर। ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर है, ठीक है। तो ये तीन महत्वपूर्ण युद्ध थे जो आपके हुए थे। ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध, ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध और भैया ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध हुआ था जिसमें जयचंद को हराया गया था। क्लियर है भैया? चलिए यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? चौहान हो जाएगा, पृथ्वीराज चौहान। ए आंसर कितने लोगों ने लगाया है? ए आंसर देख लेते हैं। तो ए आंसर अट्ठासी परसेंट। भाई जल्दी से कमेंट करके बताओ पानीपत के तीनों युद्ध कब कब हुए? पानीपत के तीनों युद्ध कब कब हुए थे? जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे। पानीपत के तीनों युद्ध कब कब हुए थे? पानीपत के तीनों युद्ध कब हुए थे बताइए। पानीपत के तीनों युद्ध, बहुत बढ़िया। सोहेल खान ने भैया सबसे पहले आंसर दिया तीनों का। 1526 में हुआ था, इसके बाद 1556 में हुआ था और फिर आपका 1761 में, ठीक है। 1526, 1556, 1761। 1526 का जो युद्ध हुआ था वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, ठीक है, जिसमें इब्राहिम लोदी की क्या हो गई थी? हार हो गई थी। 1556 का युद्ध ये आपके अकबर और हेमू की सेना के बीच हुआ और 1761 का युद्ध जो हुआ था वो अहमद शाह अब्दाली और उसके अलावा आपके मराठों के साथ में हुआ था। भाई जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइएगा, प्लासी का युद्ध कब हुआ? कमेंट करते रहो जल्दी जल्दी। प्लासी का युद्ध कब हुआ जल्दी से बताओ। प्लासी का युद्ध कब हुआ? प्लासी का युद्ध बताइए। सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सत्तावन में हो जाएगा प्लासी, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी। जल्दी से बताओ वेडारा का युद्ध कब हुआ? बेडारा का युद्ध कब हुआ था जल्दी से बताओ।
वेडारा का युद्ध कब हुआ था? बेदारा बोल देते हैं या वेडारा बोल देते हैं, तो बेदारा का युद्ध कब हुआ था भैया? नहीं पता, और नहीं पता तो यही लिख दिया करो, नहीं पता। बहुत बढ़िया, ये किसने, आ, अंजलि ने सबसे पहले आंसर दिया है 1759। भाई सत्रह सौ उनसठ में बेदारा का युद्ध हुआ था और ये किस किस का था? तो ये अंग्रेज और डच कंपनी के बीच था। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बताओ वांडीवास का युद्ध कब हुआ? वांडीवास का युद्ध कब हुआ था जल्दी से बताओ। वांडीवास का युद्ध कब हुआ था? वांडीवास का युद्ध बताओ। हाँ जी बांडीवास, चलिए जी बहुत बढ़िया। 1760, 1760 में बांडीवास का युद्ध हुआ था अंग्रेज और फ्रांसीसी कंपनी के बीच में। अच्छा जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएंगे भैया आपके सत्रह सौ चौसठ में आपके कौन सा युद्ध हुआ था? सत्रह सौ चौसठ में कौन सा युद्ध हुआ था? सत्रह सौ चौसठ में कौन सा युद्ध हुआ था जल्दी से बताइएगा। बक्सर, बहुत बढ़िया। सत्रह सौ चौसठ में कौन सा युद्ध हुआ है भैया? बक्सर का युद्ध हुआ है। भैया फटाफट बताएं हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था जल्दी से बताओ। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? हल्दी घाटी कब हुआ था? पंद्रह सौ छिहत्तर, ठीक है। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ है? पंद्रह सौ छिहत्तर में। तो ये कुछ भैया इतिहास के प्रमुख युद्ध हैं, आप इनको याद कर सकते हैं। भाई सब लोगों को भैया मजा आया नहीं आया? प-, पंचनामा पसंद आ रहा है या नहीं? मैं इसी चीज को पंचनामा बोलता हूं, एक क्वेश्चन से जोड़कर दूसरे क्वेश्चंस की तैयारी करना, क्योंकि एग्जामिनर क्या क्वेश्चन वहां पर आपके लिए सोचकर बैठा है ये किसी को नहीं पता। तो एग्जामिनर से भैया दो कदम आगे रहना है, ठीक है। एग्जामिनर से थोड़ा सा हमें आगे रहना है, क्योंकि हमें सोचकर रहना है कि अगर वो इस तरीके से आपके ग्यारह सौ इक्यानवे का युद्ध पूछ सकता है तो वो कुछ और युद्ध भी आपसे पूछ सकता है। आगे की तरफ चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये रहा अगला क्वेश्चन, बताइएगा क्या होगा। हाँ भैया, मरीजों के दांतों की बड़ी तस्वीर देखने के लिए दंत चिकित्सक किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? Mirror used by dentist to see large image of teeth of patients. बताइए क्या क्या आंसर होगा इसका, क्या आंसर होने वाला है? फटाफट फटाफट बताइएगा भैया। जो दंत चिकित्सक होते हैं उनके द्वारा किस प्रकार के लेंस का प्रयोग दांतों की बड़ी तस्वीर को देखने के लिए किया जाता है? तो ये तो देखिएगा भैया फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं, इनको एज it is आपको याद कर लेना चाहिए, ठीक है। यहां पर आपको याद रखना है कि भैया आपके अवतल दर्पण जो है, अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है दंत चिकित्सक के द्वारा मरीजों के दांतों की बड़ी तस्वीर को देखने के लिए। आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया है? तो बानवे परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने कूद आया है, बताइए भैया, भारतीय पक्षी विज्ञान का जनक इनमें से किसे कहा जाता है? Salim Ali, John James Audubon, Konrad Lorenz या एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। बताइए क्या आंसर होने वाला है? भारतीय पक्षी विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है?
भाई एक बजे वाली क्लास में जो डेली आपकी होती है दिल्ली पुलिस वाली, ठीक है, एक बजे की क्लास में ये वाला क्वेश्चन मैंने कराया था और बहुत सारे बहादुरों का गलत भी हुआ था, ठीक है। यहां पर देखेगा ज्यादातर लोग सलीम अली आंसर लगा देते हैं, है ना। याद रखिएगा सलीम अली पक्षियों के लिए कार्य करने वाले प्रमुख एक्टिविस्ट रहे हैं, कार्यकर्ता रहे हैं, लेकिन पक्षी विज्ञान का जनक जो कहा जाता है ये ए ओ ह्यूम को कहा जाता है, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम को कहा जाता है। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम वही व्यक्ति है जिसने अठारह में कांग्रेस की स्थापना की थी। अठारह में कांग्रेस की स्थापना कराने वाला जो था वो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम था और इसी के द्वारा भारत में पक्षी विज्ञान का अध्ययन प्रारंभ कराया गया, तो इसीलिए पक्षी विज्ञान का जनक कहा जाता है ए ओ ह्यूम का। भाई जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं कि कांग्रेस के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे। जब तक आंसर देखते हैं डी कितने लोगों का रहा। डी आंसर तो भैया छियालीस परसेंट लोगों का रहा। और देखो मैंने कहा था ना पचास परसेंट लोगों ने आंसर ए लगाया और छियालीस परसेंट ने आंसर डी लगाया, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई। डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है, यानी कि आपके व्योमेश चंद्र बनर्जी जो थे वो आपके कांग्रेस के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष थे। जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? जल्दी से कमेंट करिए भैया, कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष। बिल्कुल भैया बहुत बढ़िया, तैयब जी। मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो आपको याद रखना है ये थे आपके बदरुद्दीन तैयब जी। कौन थे ये? बदरुद्दीन तैयब जी थे, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा इनमें से कौन सा हार्मोन तनाव का सामना करने में सहायक माना जाता है? Which of the following hormone is known to be helpful in coping with stress? Serotonin, testosterone, calcitonin, melatonin. बताइए इनमें से कौन सा हार्मोन है जो तनाव से आ, तनाव से लड़ने में या तनाव का सामना करने में आपकी मदद करता है, ठीक है। तो भैया यहां पर आपको याद रखना है डिफरेंट डिफरेंट आंसर आ रहे हैं, कई लोग ए आंसर दे रहे हैं, कई लोग बी भी आंसर दे रहे हैं। भाई यहां पर सही आंसर आपको याद रखना है, ये हार्मोन आपका सेरोटोनिन होता है, टेस्टोस्टेरोन नहीं होगा। टेस्टोस्टेरोन को तो आप मानव लिंग यानी कि पुरुष लिंग हार्मोन कहते हैं, है ना, पुरुष लिंग हार्मोन होता है आपका टेस्टोस्टेरोन। सेरोटोनिन जो होता है ये आपके तनाव से आ, सामना करने में आप लोगों की मदद करता है। आंसर ए होगा, क्या हो जाएगा? ए आंसर, ठीक है भैया। चलिए आगे की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कंप्यूटर की शब्दावली में रैम का पूर्ण रूप बताइए। रैम का पूर्ण रूप क्या है? Random access memory, repeated access memory, rapid access memory या रेगुलर एक्सेस मेमोरी। क्या आंसर होने वाला है?
रैम का पूर्ण रूप क्या है, रैम की फुल फॉर्म क्या है? तो भैया एक चीज देखेगा कि अगर हम बात करते हैं कंप्यूटर में तो जो रैम होता है ये आपके क्या होता है, ये एक मेमोरी के रूप में, मेमोरी को इकट्ठा करने वाला आपका डिवाइस है, है ना। और रैम की अगर हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, तो इसको रैंडम एक्सेस मेमोरी के रूप में जाना जाता है। क्या कहते हैं इसको? रैंडम एक्सेस मेमोरी के रूप में जाना जाता है। अच्छा भैया जल्दी से कमेंट करके बताओ नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है, जल्दी से लिख के बताना नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है, नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है, क्या आंसर होने वाला है? नाबार्ड की फुल फॉर्म बताइएगा क्या होने वाली है। ढंग से नहीं लिख पा पाए, ठीक है। Akki Thakur, National Bank for Agriculture and Rural Development, National Bank for Agriculture and Rural Development मतलब क्या हुआ इसको भैया याद रखिएगा, नाबार्ड आपके कृषि क्षेत्र में, एग्रीकल्चर सेंटर में, एग्रीकल्चर सेक्टर में लोन प्रोवाइड करने वाली भारत की सबसे बड़ी संस्था ये नाबार्ड है। और नाबार्ड का गठन उन्नीस सौ बयासी में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है, 1982 में इसका गठन हुआ था। आंसर क्या लग जाएगा? ए आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो अट्ठानवे परसेंट का ए आंसर रहा। अगला क्वेश्चन बताइएगा, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस संशोधन के तहत चुनाव के बाद किसी अन्य पार्टी को अवैध बना दिया जाता है? Under which of the following amendment to the constitution of India is defection to another party after election made illegal? बताइए क्या आंसर होने वाला है, क्या आंसर होने वाला है भैया? सीधी सी बात है, ये किस कानून की बात कर रहा है? ये दल बदल कानून की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? ये दल बदल कानून की बात कर रहा है। और दल बदल कानून आपको याद रखना है, ये आपके संविधान की दसवीं अनुसूची टेंथ शेड्यूल के अंतर्गत इसको शामिल किया गया है। और आपको याद रखना है इसके लिए कौन सा संविधान संशोधन था, तो बावनवां संविधान संशोधन था, ठीक है। बावनवां संविधान संशोधन 1985 जो था उसके द्वारा दल बदल कानून को लागू किया गया। अच्छा, दल बदल कानून का मतलब क्या होता है, एक चीज समझिएगा, जैसे कोई आ, कोई व्यक्ति है और वो चुनाव लड़ता है और चुनाव में मान लीजिए निर्दलीय लड़ता है, मतलब किसी पार्टी से नहीं लड़ता, लेकिन चुनाव जीतने के बाद यदि वो किसी दूसरी पार्टी में शामिल हो जाता है तो इसे क्या कहेंगे, दल बदल कहा जाएगा। उसके लिए कुछ नॉर्म्स हैं, कुछ कानून है कि आप कब शामिल हो सकते हैं और कब नहीं हो सकते। या फिर कोई व्यक्ति चुनाव लड़ता है और वो किसी पार्टी से चुनाव लड़ता है और चुनाव जीतने के बाद पार्टी छोड़ता है, तो उसके लिए भी कुछ नॉर्म्स हैं, कुछ कानून है, उसी के तहत छोड़ोगे तो छोड़ सकते हो, अन्यथा नहीं छोड़ सकते। या फिर कोई ऐसा मेंबर है जो नॉमिनेटेड था, मतलब राष्ट्रपति के द्वारा उसको नॉमिनेट किया गया था और नॉमिनेट मेंबर अगर कोई पार्टी ज्वाइन करना चाहता है तो उसके दल बदल कानून लागू होगा, है ना। बानवेवां संविधान संशोधन ये तो आपको पता ही होगा 2003 में हुआ था। बानवेवें संविधान संशोधन के द्वारा आपके संविधान के शेड्यूल एट में अंतिम चार भाषाएं जोड़ी गई, जिसके बाद भाषाओं की संख्या चाप के 22 हो गई। अंतिम चार कौन सी थी? तो बोडो, मैथिली, संथाली और डोगरी, है ना। इकसठवां संविधान संशोधन किससे संबंधित था? तो इसके द्वारा भैया मतदान की आयु को वोटिंग एज जो है उस वोटिंग एज को 21 से घटाकर 18 किया गया, है ना। और छियासीवां संविधान संशोधन आपको पता होगा कि इस संविधान संशोधन के द्वारा शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया था। भाई सब लोगों को क्लियर है या नहीं, जल्दी से एक बार कमेंट करके बताएं। शिवानी मिश्रा कोंकणी, नेपाली, मणिपुरी ये इकहत्तरवें संविधान संशोधन से जोड़ी गई थी और सिंधी भाषा पंद्रहवीं भाषा के रूप में इक्कीसवें संविधान संशोधन से जोड़ी गई थी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहां पर देखते हैं, लेकिन उससे पहले यहां लीडर बोर्ड सी आंसर कितने लोगों का रहा था? तो सी आंसर सतासी परसेंट लोगों का रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है? ये तो अभी अभी बता के आया हूं भाई, छाप दो हंड्रेड परसेंट, जल्दी से बताइएगा, हंड्रेड परसेंट में आंसर चाहिए भैया, अभी अभी बता के आया हूं आपको, जल्दी जल्दी बताएंगे क्या आंसर होने वाला है। तो भैया यहां पर आपको याद रखना, अच्छा अनुच्छेद पूछा है ना, अनुच्छेद कौन सा हो जाएगा? आर्टिकल 21 ए हो जाएगा। आर्टिकल 21 ए में भैया शिक्षा के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया है कि 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को कंपलसरी और फ्री एजुकेशन दी जाएगी। चौहत्तर किससे संबंधित है? आर्टिकल 74 में क्या है? तो इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति को कार्य करने की सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का जो उल्लेख है वो आर्टिकल 74 में है, है ना। और 31 की बात करें तो इसमें आपके संपत्ति का अधिकार था जो वर्तमान में हटा दिया गया है। और 101 में वैकेंट ऑफ सीट्स है, मतलब किन परिस्थितियों में कोई सांसद अपने पद से हट जाएगा। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया बी आंसर अट्ठानवे परसेंट लोगों ने लगाया। भाई जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके यहां पर पंचायतों को संवैधानिक दर्जा किस संविधान संशोधन से दिया गया? बताइए, पंचायतों को संवैधानिक दर्जा जो दिया गया वो किस संविधान संशोधन से दिया गया? बताइए, पंचायतों को संवैधानिक दर्जा। हाँ जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया मीना प्रेम, हाँ तिहत्तर, क्या हो जाएगा? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। नगर पालिकाओं से कौन सा संबंधित है? म्यूनिसिपालिटी से कौन कौन सा संबंधित है? तो नगर पालिका म्यूनिसिपालिटी से कौन सा है? तो 74 है, ठीक है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन उससे संबंधित है। क्लियर रहेगा? चलिए आगे की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पेनिसिलिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? लुई पाश्चर दे रखे हैं, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग दे रखे हैं, रॉबर्ट कोच दे रखे हैं, एमस चेन दे रखे हैं। बताइए भैया, पेनिसिलिन की खोज करने वाले वैज्ञानिक का नाम बताएं, क्या होने वाला है?
तो भैया पेनिसिलिन की खोज करने वाले वैज्ञानिक में आपको याद रखना है आपके 1928 में, 1928 में आपके अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, क्या नाम था इनका? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है इनके द्वारा पेनिसिलिन की खोज की गई थी। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। और बी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया बयासी परसेंट का बी आंसर रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइए, ऐसी आर्थिक स्थिति जहां पर एक खरीदार और एक विक्रेता हो उसे क्या कहा जाता है? मतलब क्या हुआ, जब बाजार में खरीदने वाला भी एक हो और भैया खरीदने वाला भी एक हो, खरीदने वाला एक हो और बेचने वाला भी एक हो, तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? यहां पर देखो अल्पाधिकार, एकाधिकार, पूर्ण प्रतियोगिता, मोनोपसोनी दे रखा है, है ना। तो भैया मोनोपसोनी को हिंदी में क्रेताधिकार कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? क्रेताधिकार, है ना। यहां पर एक चीज देखिए, अल्पाधिकार का मतलब क्या होता है? अल्पाधिकार का मतलब होता है कि जब बाजार के अंदर, ठीक है, जब बाजार के अंदर आ, जो विक्रेता हैं, विक्रेताओं की संख्या आपके सीमित हो तो वो जो हो जाता है अल्पाधिकार, मतलब किसी एक का अल्प अधिकार, है ना। एकाधिकार का मतलब क्या होता है? जब बाजार के अंदर केवल बेचने वाला एक ही हो, ठीक है। इसके अलावा परफेक्ट कंपटीशन का मतलब क्या होता है? जब बाजार में खरीदने वाले खूब हो और बेचने वाले भी खूब हों। और मोनोपसोनी का मतलब होता है क्रेताधिकार, मतलब क्या हुआ, जब बेचने वाला भी एक है और खरीदने वाला भी एक, तो मोनोपसोनी। आंसर क्या हो जाएगा? डी। ठीक है, डी आंसर क्या हो जाएगा? तो डी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया चौदह परसेंट लोगों का, एक खरीदार और कई विक्रेता, तो इसी वजह से क्या कहलाता है? क्रेताधिकार। क्लियर है ना? चलिए यहां पर भैया चौदह परसेंट का सही आंसर आया, तो ये तो देखना पड़ेगा हीरे नगीने कौन है मेरे। तो भैया इन हीरे नगीनों में प्रियांशु है, अंजलि है, योगेंद्र सिंह है, सिम्मी है, ए पंडित है। ये देखो योगेंद्र सिंह स्टार्टिंग में जब आए थे ना तभी हाथ हिला के ऐसे कह रहे थे सर बाय मैं जा रहा हूं, है ना। लेकिन भैया अब इन्हें इतना आनंद आ रहा है कि भैया सवा घंटे की क्लास हो चुकी है, लेकिन यहां पर आ गया। ठीक है, चलो यहां पर देखिए सिम्मी है, ए पंडित है, करमवीर है, अजय चरण है, मिशन सिलेक्शन, संदीप, मिथिलेश कुमार, कोमल और क्रिमिनल। चलो जी यहां पर देखिएगा मोनोपसोनी का अर्थ क्या होता है। मोनोपसोनी का मतलब होता है जब बाजार के अंदर बेचने वालों की संख्या अधिक है लेकिन खरीदने वाला एक ही ग्राहक हो। भाई आप खुद सोचिए, आप कपड़ा मार्केट जाते हो, ठीक है, आप कपड़ा मार्केट जाते हो तो भैया आप कपड़ा मार्केट जब पहुंचते हो तो कपड़ा मार्केट में मान लो कभी ऐसा हो जाए कि दुकानदार हो पचासी हो, लेकिन आप अकेले ही बाजार में हैं और कोई क्रेता है ही नहीं, खरीदने वाला कोई है नहीं, तो तो भैया आपकी चांदी चांदी है, आपका जो कपड़ा आप लेने गए हैं वो आपको अपने मन के अनुसार मिलेगा, है ना। क्योंकि ये हर जो ग्राहक होगा, जो ग्राहक होगा उसके पास विकल्प बहुत हैं, लेकिन जो भैया बेचने वाले हैं उनके पास विकल्प नहीं है, तो वो अपना सामान बेचने के लिए वो आपकी शर्तों को मानेंगे। क्लियर है ना? उसी को क्या कहते हैं? मोनोपसोनी। क्लियर है?
चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या होने वाला है। इनमें से पृथ्वी के वातावरण को बनाए रखने में मदद करता है, बताइए भैया, अगर हमारी पृथ्वी पर वातावरण पाया जाता है तो उस वातावरण के पाए जाने का कारण क्या है? जल्दी से बताइएगा भैया, पृथ्वी पर वातावरण के पाए जाने का कारण क्या है, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। पृथ्वी पर वातावरण के पाए जाने का कारण क्या है? तो भैया एक चीज देखिएगा, यहां पर आपके पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा। क्या लगेगा? पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, सन मून ये नहीं लगेगा, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, क्योंकि हमारी पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही जो गैसें हैं वो गैसें रुकी रहती हैं और इसी वजह से पृथ्वी पर वायुमंडल पाया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया पंद्रह परसेंट का ए आंसर रहा। लो जी, इस क्वेश्चन में भी लुटिया डूब गई है, पाताल में चली गई है, है ना। यहां पर ए आंसर देने वाले ये है शेयर्ड एक्सपीरियंस, जतिन, निधि, समीक्षा, नव्या, छवि सिंह, अंजलि, चंदन गुप्ता, गरिमा राजपूत, सोनाली राम और नेहा कुशवाहा। केवल इनका आंसर सटीक रहा, बाकी सबका गलत। चलो जी, भावनाएं व्यक्त करो, किस किस का आंसर गलत हुआ है। अच्छा, शिवानी मिश्रा लिख रहे हैं पूरा नहीं पढ़ा। यही तो होता है शिवानी जी एग्जाम में, है ना, जल्दबाजी में हम लोग क्वेश्चन गलत कर जाते हैं। वॉकर पढ़ लिया करो भाई, मिशन सिलेक्शन पढ़ लिया करो, पहले क्वेश्चन को पूरा पढ़ा करो फिर आंसर दिया करो। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या होगा। पेडोलॉजी इनमें से किस प्रकार का विज्ञान है या किसका अध्ययन होता है? त्वचा रोग का होता है, भूजल का होता है, मिट्टी का होता है, बचपन की बीमारी। पेडोलॉजी में किस चीज का अध्ययन किया जाता है, जल्दी से बताइएगा। तो भैया देखिए पेडोलॉजी की बात करें, लेकिन उसके साथ में जल्दी से मुझे कमेंट करके बताना पेट्रोलॉजी में किसका अध्ययन होता है। पेट्रोलॉजी में किसका अध्ययन होता है, जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे, है ना। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? मिट्टी। ठीक है, पेडोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? मिट्टी का अध्ययन होता है। ठीक है, और अगर पेट्रोलॉजी पूछे तो इसके अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? तो चट्टान मतलब रॉक्स का अध्ययन होता है। किसका होता है? रॉक्स का अध्ययन। ठीक है, अच्छा भैया ऑरोलॉजी, ऑरोलॉजी में किसका अध्ययन होता है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। ऑरोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है, जल्दी से बताओ। ऑरोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? बहुत बढ़िया, ऑरोलॉजी में किसका होता है? पर्वतों का अध्ययन। ठीक है, ऑरोलॉजी में किसका होता है? पर्वतों का अध्ययन जो होता है, माउंटेन्स का जो अध्ययन होता है वो किसमें होता है? ऑरोलॉजी में होता है। ठीक है, चलिए आगे की तरफ चलते हैं भैया। यहां पर आंसर सी लग गया, कितने लोगों ने सी आंसर छापा है? तो यहां छियासी परसेंट का आंसर सी रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, नई दिल्ली के लोटस टेम्पल की डिजाइन इनमें से किस वास्तुकार ने बनाई थी? मतलब कहां का था ये वास्तुकार? लोटस टेम्पल की डिजाइन कहां के वास्तुकार ने बनाई थी, जल्दी से बताइएगा।
लोटस टेम्पल की डिजाइन बनाने वाला वास्तुकार कौन था और कहां का था? क्या होने वाला है? तो भैया व्यक्ति का नाम याद रखिएगा, ये था फरीबुर्ज सहबा, फरीबुर्ज सहबा करके इसका नाम था, ठीक है, जिसने लोटस टेम्पल की डिजाइन बनाई थी। और कहां का रहने वाला था? ईरान का रहने वाला था। कहां का था ये? ईरान का था। और यहां पर आंसर बी हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया? तो 45% का बी आंसर रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा एंजाइम इनमें से क्या होते हैं जो जीवित कोशिकाओं के भीतर उत्प्रेरक का कार्य करते हैं? भाई बताइए, साइंस का बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है, कई बार एग्जामिनर इस क्वेश्चन को पूछ चुका है और मुझे मालूम है मेरे सारे बहादुर इसे पटक के दे मारेंगे। बताइए भैया, एंजाइम की बात करें तो देखो एंजाइम को आप लोग बायो कैटलिस्ट के नाम से भी जानते हैं, एंजाइम को आप लोग बायो कैटलिस्ट के नाम से भी जानते हैं या इसको जैव उत्प्रेरक भी कहते हैं। कारण क्या है? तो भैया आपके शरीर में होने वाली, मतलब किसी भी जीवित चीज में होने वाली जैविक क्रियाएं जो होती हैं, बायोटिक एक्टिविटीज जो होती हैं, उनको कम या अधिक करने वाला यानी बढ़ाने और घटाने वाला जो होता है वो आपका एंजाइम कहलाता है। और याद रखिएगा एंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन हुआ करते हैं। क्या होते हैं एंजाइम? एक प्रकार का प्रोटीन हुआ करते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? डी। कितने लोगों ने लगाया? उनासी परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, बताइएगा क्या आंसर होगा इसका। ये रहा क्वेश्चन, किस संशोधन ने मंत्री परिषद के आकार को सदन के कुल आकार के 15% तक सीमित कर दिया? Which amendment limited the size of the council of minister to 15% of the total size of the house? 74, 86, 91 या 61? क्या आंसर होने वाला है? तो यहां पर गौर करिएगा भैया कि देखो अभी अभी बता के आया था चौहत्तरवां संविधान संशोधन ये म्यूनिसिपालिटी से संबंधित था, अभी अभी बताया था, नहीं बताया था? म्यूनिसिपालिटी से संबंधित था, नगर पालिकाओं से संबंधित था। छियासीवां संविधान संशोधन ये आपके राइट टू एजुकेशन से है, मतलब आपके शिक्षा का अधिकार जिसको मूल अधिकार बनाया गया था। इसके अलावा आपके इकसठवां संविधान संशोधन के द्वारा जो मतदान की आयु थी उसको 21 से घटाकर कितना किया गया था? 18 किया गया था। और इक्यानवेवां संविधान संशोधन जो है 91 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है उसमें यह कहा गया था कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जो मंत्रियों की संख्या होगी वो लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी, है ना। आंसर क्या हो जाएगा? सी आंसर। कितने लोगों ने छापा है? तो भैया तिरानवे परसेंट लोगों का आंसर सी रहा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कूद आया है, इनमें से कौन सी शैली भारत में मंदिर स्थापत्य कला से संबंधित नहीं है? जल्दी से बताइएगा भैया क्या आंसर होने वाला है। इनमें से कौन सी मंदिर स्थापत्य शैली नहीं है?
मंदिर स्थापत्य शैली इनमें से कौन सी नहीं है? तो भैया यहां पर एक चीज देखेगा, बेसर दे रखा है, नागर शैली दे रखी है, द्रविड़ शैली दे रखी है, गोथिक शैली। तो याद रखिएगा भैया बेसर शैली, इसके अलावा नागर शैली, इसके अलावा द्रविड़ शैली, ये तीनों ही आपके मंदिर निर्माण की शैली है, लेकिन गोथिक शैली नहीं होगा। आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर। कितने लोगों ने लगाया? तो भाई अस्सी परसेंट का डी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा भवाई और कलबेलिया की पारंपरिक नृत्य शैलियों के रूप में किस भारतीय राज्य में उत्पत्ति हुई? बताइए भैया, भवाई और कलबेलिया नृत्य ये किस राज्य से संबंधित हैं? भवाई और कलबेलिया नृत्य किस राज्य से संबंधित हैं? भवाई और कलबेलिया नृत्य ये किस राज्य से संबंधित है? फटाफट फटाफट जल्दी से छापो। चलिए यहां पर एक चीज याद रखना है, भवाई और कलबेलिया ये आपके कहां से हैं भैया? तो ये राजस्थान राज्य से जुड़े हुए हैं। किससे जुड़े हुए हैं ये? राजस्थान राज्य से जुड़े हुए हैं। आंसर बी लगा दो, कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया छियासी परसेंट लोगों का आंसर बी रहा। अच्छा भैया, बिहू, बिहू जो फेस्टिवल है ये किस राज्य के साथ जुड़ा हुआ है? बिहू फेस्टिवल किस राज्य के साथ जुड़ा हुआ है जल्दी से बताइएगा। छवि सिंह महारो राजस्थान। चलिए अच्छी बात है। ऋषभ, हाँ, बिहू फेस्टिवल कहां से जुड़ा हुआ है? असम से जुड़ा हुआ है। कहां से जुड़ा हुआ है बिहू? असम से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या होगा। सूर्य पृथ्वी को किस माध्यम से गर्म करता है? बताइए। कन्वेक्शन दे रखा है, कन्वेक्शन को क्या बोलते हैं? कन्वेक्शन को संवहन कहते हैं। ये यहां पर गलत टाइप हो गया है, सम्मेलन नहीं होता, संवहन होता है। रेडिएशन विकिरण, कंडक्शन चालन और फिजन विखंडन। क्या आंसर होने वाला है भाई? देखिए अगर हम बात करते हैं कंडक्शन की, ठीक है, चालन की बात करते हैं तो कंडक्शन ये भैया क्या है? ये आपके ताप के संचरण की विधियां हैं, यानी ट्रांसमिशन ऑफ हीट। किसी भी चीज के गर्म होने का कारण चालन के माध्यम से क्या गर्म होता है? ठोस गर्म होता है, सॉलिड गर्म होता है, है ना। आप लोगों ने देखा होगा जैसे रोटी बनाते समय चिमटे का प्रयोग करते हैं, अगर आप चिमटे का प्रयोग लगातार करते रहते हैं तो आप देखते हैं काम तो आप चिमटे के अगले हिस्से से कर रहे होते हैं, लेकिन धीरे धीरे पीछे की तरफ भी चिमटा गर्म होता जाता है। कारण क्या होता है कि ठोस के जो भैया एटम होते हैं वो बहुत पास पास होते हैं, इसीलिए अगर आप ठोस को टेम्परेचर देना शुरू करते हैं तो इस टेम्परेचर को लेने के बाद पहले पहला एटम जो होगा वो गर्म होगा और पूरी तरीके से गर्म होने के बाद वो एनर्जी को ट्रांसफर कर देगा दूसरे को, दूसरा करेगा तीसरे को, फिर चौथे को, फिर इस तरीके से।
और हम देखेंगे कि पूरी की पूरी जो आपकी ठोस है वो क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी, है ना। विकिरण क्या होता है? विकिरण की प्रक्रिया से द्रव गर्म होता है, यानी पानी मान लो, पानी में क्या होता है भैया, जैसे मान लीजिए इस बर्तन में पानी है, नीचे से आप इसमें टेम्परेचर देते हैं, टेम्परेचर को पाने के बाद नीचे के यहां के जो अणु होते हैं वो क्या हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे। गर्म होने के कारण कैसे हो जाएंगे, हल्के हो जाएंगे, और हल्के होने के कारण ये अणु ऊपर की तरफ इस तरीके से चलने लगेंगे और ऊपर के भारी अणु जो ठंडे हैं वो नीचे की तरफ आने लगेंगे। तो इस तरीके से एक साइकिल बन जाता है और इस साइकिल में यदि आपके अणु चलते हैं तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, विकिरण कहते हैं। ठीक है, एक मिनट, ये संवहन कहलाएगा। एक मिनट, ये वाली प्रक्रिया कौन सी हो जाएगी, संवहन। ये वाली प्रक्रिया कौन सी हो जाएगी, संवहन। और रेडिएशन में क्या होता है, विकिरण में क्या होता है, तो रेडिएशन में एक चीज याद रखिएगा, रेडिएशन में सूर्य का प्रकाश एक सीधी रेखा में चलता है, है ना। रेडिएशन में आपके प्रकाश जो होता है वो एक सीधी रेखा में चलता है और इसी के माध्यम से आपके सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक आता है। संवहन की प्रक्रिया से कौन गर्म होता है, द्रव होता है। चालन की प्रक्रिया से कौन गर्म होता है, ठोस होता है। और विकिरण की प्रक्रिया में आपके जो अणु होते हैं या प्रकाश जो होता है उसे चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होगी। ठीक है, आ, सर कंफ्यूजन हो गया था थोड़ी देर के लिए, कोई बात नहीं चंदन गुप्ता जी, वो यहां से यहां जुड़ गया। सभी लोगों को समझ में आया नहीं आया, जल्दी से एक बार कमेंट करके बताइएगा। सभी लोगों को क्लियर हुआ अब नहीं? अमित भगत लिख रहे हैं क्लास कब तक होगा सर? क्या बात है बहादुरों, क्या बात है बहादुरों, एक बार जल्दी से कमेंट करके बताएं, हाउ इज द जोश, बना हुआ है कि खत्म हो गया है? अरे संडे तो मेरा भी है, मैं तो यहां पर संडे में भी देखो आपके सामने खड़ा हुआ हूं भैया। हफ्ते के छह दिन भी पढ़ाते हैं और सातवें दिन भी पढ़ा रहा हूं, आप तो केवल पढ़ रहे हैं, है ना। चलिए, I am बेहोश, कॉकरोच लिख रहे हैं I am बेहोश। अच्छा मेरे शेर मेरे चीते। चलो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा आपका बी। कितने लोगों ने लगाया है? तो बी आंसर लगाने वाले लोगों की संख्या तिरानवे परसेंट रही। अगला क्वेश्चन आपके सामने कूद आया है भाई, किस कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग को स्वीकार किया गया? बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है, लेकिन फिर भी बहादुर इसका आंसर गलत लगाते हैं। बताइए भैया, पूर्ण स्वराज की डिमांड को किस कांग्रेस अधिवेशन में माना गया था? क्या आंसर होने वाला है जल्दी से बताइएगा। पूर्ण स्वराज की मांग को किस कांग्रेस अधिवेशन में माना गया था? तो भैया 1929 याद रखेगा, 1929 का लाहौर अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष कौन थे? तो भैया जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। कौन थे? जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। और भैया इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की डिमांड को स्वीकार किया गया था।
आंसर इसका डी लगेगा। कितने लोगों ने लगाया है? तो चौरासी परसेंट का आंसर डी रहा। भाई जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कि महात्मा गांधी के द्वारा किस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी? क्या आंसर होगा जल्दी से बताइएगा। आरिफ अली लिख रहे हैं सर छह बजे तक पढ़ाई है, कोई दिक्कत नहीं है। आरिफ अली जी फिर तो मेरे लिए दिक्कत हो जाएगी, है ना। वो कहते हैं ना फेफड़े फटकर बाहर आ जाएंगे, छह बजे तक मेरे भी फेफड़े बाहर निकल आएंगे भाई, ठीक है। और उसके बाद फिर कल भी तो क्लास लेनी है, कल की क्लास कौन लेगा फिर, कल की क्लास कौन लेगा? थोड़ा सा शरीर को भैया स्वस्थ रखना भी आवश्यक है। 1924 बेलगाम, ठीक है, याद रखिएगा महात्मा गांधी के द्वारा केवल एक ही कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी 1924 के बेलगाम अधिवेशन की, ठीक है जी। चलो जी, ये देखो कितने लोग हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। बिल्कुल जी, मैं भी यही चाहता हूं, ठीक है, हमेशा स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। आगे चलें, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या आंसर होने वाला है। निम्न में कौन सा पौधा मांसाहारी है? बताइए, कार्निवोरस इनमें से कौन सा पौधा है? बताइएगा जल्दी से, निम्न में से कौन सा पौधा मांसाहारी है? भाई एक चीज देखिएगा, है ना, एक चीज आप देखिएगा कि अगर हम बात करते हैं आपके मांसाहारी पौधों की, तो मांसाहारी पौधे कौन हो, कैसे होते हैं? तो देखिएगा कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए, जो नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए जो छोटे छोटे कीट वगैरह होते हैं, कीड़े वगैरह होते हैं, वो उनका भक्षण करते हैं, तो उनको हम मांसाहारी पौधे कहते हैं। और किस लिए करते हैं? तो नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए। और इनमें से कौन सा है? तो वीनस फ्लाई ट्रैप। क्या है ये? Venus fly trap. Answer B कितने लोगों ने लगाया? तो सतासी परसेंट लोगों का आंसर बी रहा। अगला क्वेश्चन बताइएगा, कावेरी नदी का उद्गम कहां पर है? बताओ जल्दी से, कावेरी नदी कहां से निकलती है भैया? बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से पटक दो इसे। बबीता देवी पूरी रात क्लास चलेगी आज, चलो एक दिन आपके ऐसा भी क्लास लगाएंगे जगराते वाला, ठीक है, लेकिन कोई एग्जाम आने दो, जब एग्जाम पास होगा वहां पर देखेंगे कि भैया किसमें कितना है दम, ठीक है, हम कब तक क्लास ले पाते हैं और आप कब तक क्लास में रुक पाते हैं। कावेरी नदी का उद्गम पूछ रहा है भैया, तो कावेरी नदी भैया सब लोगों को पता होगा, है ना। कावेरी नदी का उद्गम कहां पर है? तो ब्रह्मगिरी पर्वत आपको याद रखना है, ब्रह्मगिरी पर्वतों से आपकी कावेरी नदी निकलती है। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो चौरासी परसेंट लोगों का। भाई जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइएगा, वृद्ध गंगा के नाम से किसे जाना जाता है? वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा के नाम से किसको जाना जाता है? वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा किसको कहते हैं?
वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा किसको कहा जाता है? अरे किसी का भी एग्जाम हो, आपका पेट का एग्जाम हो, पुलिस का एग्जाम हो, कोई भी, जीएस तो जीएस ही रहेगी, हर जगह पर पूछी जाती है। तो यह जो आप तैयारी कर रहे हैं इसका प्रयोग आप पीईटी में भी कर लेना, आरओ एआरओ में भी कर लेना, पुलिस में भी कर लेना, सब जगह पर आपको काम आएगी। जीएस टॉपिक ही ऐसा है जहां पर जीएस पूछी आएगी, कोई बाहर से थोड़ी आएगी। आंसर गोदावरी है भाई, ठीक है, गोदावरी, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा यहां पर। ये रहा बुग्याल हिमालय की तलहटी में स्थित ऊंचे घास के मैदान और चारागाह हैं, ये सबसे अधिक आपको किस राज्य में मिलेंगे बताइए। बुग्याल भी कहते हैं, बुग्याल को ही पयार कहते हैं। यो, योगेंद्र सिंह सर हम जा रहे हैं क्योंकि मार्केट जाना है, कोई बात नहीं योगेंद्र जी, अपने घर के कामों को भी देखना जरूरी है, पढ़ाई भी देखना जरूरी है, सारे काम जरूरी हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए यहां पर बुग्याल या पयार की बात करते हैं तो बुग्याल या पयार हिमालय की तलहटी में पाए जाने वाले घास के मैदान या चारागाह होते हैं। और ये भैया आपको किस राज्य में मिलेंगे, तो ये आपको कहां मिलने वाले हैं, उत्तराखंड। भाई भारत की बात करें तो भारत में आपके कुछ घास के मैदान पाए जाते हैं, मैंने बताया भी आपको। मर्ग घास के मैदान कहां पाए जाते हैं, तो मर्ग घास के मैदान जम्मू कश्मीर में। इसके अलावा आपसे पूछता है 16 घास के मैदान कहां पाए जाते हैं, तो 16 घास के मैदान ये आपके वेस्टर्न घाट या फिर पश्चिमी घाट पर पाए जाते हैं, इनको भी साथ में जोड़कर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आंसर यहां पर क्या होने वाला है, डी आंसर होने वाला है। कितने लोगों ने लगाया है, तो चौरानवे परसेंट। चलिए जल्दी से कमेंट करके बताएंगे भैया, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा कैंपोस घास के मैदान कहां पाए जाते हैं। एक बार रिवाइज करा दे रहा हूं सब लोगों को, बताइए कैंपोस घास के मैदान कहां पर पाए जाते हैं। अभी जोश घटना नहीं चाहिए, एक बार और जोर लगा दो कसके, बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। कैंपोस घास के मैदान कहां पर पाए जाते हैं, ब्राजील में पाए जाते हैं। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बताओ पंपास घास के मैदान कहां हैं, जल्दी से बताओ पंपास घास के मैदान कहां पर हैं, पंपास घास के मैदान कहां पर हैं, जल्दी से बताइएगा। पंपास अर्जेंटीना, बहुत बढ़िया। पंपास कहां पर है, तो भैया याद रखिएगा अर्जेंटीना के क्षेत्र में। भाई जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइए आपके सेलवास कहां पाए जाते हैं, सेलवास जो वन है, सेलवास फॉरेस्ट कहां पर स्थित है, जल्दी से बताओ सेलवास कहां पर है, सेलवास कहां पाए जाते हैं, तो भैया सेलवास कहां पाए जाएंगे, तो अमेजन, ठीक है, अमेजन की द्रोणी में कहां, साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका के क्षेत्र में पाए जाते हैं। भाई जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे वेल्ड्स घास के मैदान कहां पाए जाते हैं, वेल्ड्स घास के मैदान कहां पाए जाते हैं, फटाफट बताओ वेल्ड्स घास के मैदान। तो भैया वेल्ड्स कहां हो जाएगा, वेल्स कहां हो जाएगा? दक्षिण अफ्रीका, बहुत बढ़िया, साउथ अफ्रीका हो जाएगा। साउथ अफ्रीका में कौन सा है आपका? वेल्स है। जल्दी से कमेंट करके बताओ डाउन्स घास के मैदान कहां पर हैं? डाउन्स घास के मैदान कहां पर हैं? डाउन्स बताइएगा, डाउन्स घास के मैदान कहां पर हैं? तो भैया डाउन्स कहां हो जाएगा? अनूर ने आंसर सबसे पहले दिया ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। डाउन्स घास के मैदान कहां पर है? ऑस्ट्रेलिया के क्षेत्र में है। जल्दी से बताइएगा पुस्ताज घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? पुस्ताज घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? पुस्ताज बताइएगा कहां पाए जाते हैं? पुस्ताज घास के मैदान हंगरी, बहुत बढ़िया। पुस्ताज घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? तो हंगरी के क्षेत्र में पाए जाते हैं। जल्दी से बताइएगा लानोस घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? लानोस घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? लानोस बताइएगा कहां पाए जाते हैं? लानोस कहां पर पाए जाते हैं? वेनेजुएला, बहुत बढ़िया। लानोस कहां पर पाया जाता है? तो वेनेजुएला के क्षेत्र में, वेनेजुएला के क्षेत्र में लानोस पाया जाता है। अच्छा जल्दी से बताइएगा कैंटबरी, कैंटबरी घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? कैंटबरी घास के मैदान कहां पर पाए जाते हैं? कैंटबरी बताइएगा कहां पर पाए जाते हैं? कैंटबरी, कैंटबरी का आंसर नहीं आया अभी तक, बहुत बढ़िया। कैंटबरी कहां पर पाए जाते हैं? न्यूजीलैंड के क्षेत्र में पाए जाते हैं। कैंटबरी कहां पर पाया जाता है? तो न्यूजीलैंड के क्षेत्र में पाया जाता है, ठीक है। तो ये कुछ घास के मैदान हैं विश्व के जो आपको याद रखने हैं, एग्जाम में ये अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है भाई। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर आगे की तरफ बढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, काम आएगा आपके। डन है ना? चलिए आगे चलें। अगला क्वेश्चन आपके सामने ला रहा हूं, बताइएगा क्या आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा भैया निम्न में से कौन एक अवशेषी अंग है? बताइएगा। Vestigial, vestigial organ of the body, इनमें से कौन सा एक अवशेषी अंग है? बताइएगा जल्दी से क्या आंसर होने वाला है। इनमें से कौन सा एक अवशेषी अंग है? अवशेषी अंग का मतलब क्या है कि मानव शरीर में पाया जाने वाला ऐसा अंग, ऐसा ऑर्गन जो पहले कभी भैया काम क्या था, मतलब उसका कुछ यूज था, लेकिन अब उसका कोई काम नहीं है, लेकिन फिर भी आपके शरीर में पाया जाता है, तो वो क्या होता है? तो भैया आपका अपेंडिक्स होता है। सुना होगा ना कई लोगों के कि भैया पेट में दर्द उठा, पेट में दर्द होने के बाद डॉक्टर ने बताया जी अपेंडिक्स, है ना। माना यह जाता है कि मनुष्य में पहले पूंछ हुआ करती थी, ठीक है, लेकिन उसका कोई काम ना होने के कारण, पूंछ का प्रयोग बंद कर देने के कारण वो पूंछ हमारे में अब भी अवशेषी अंग के रूप में बनी हुई है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया यहाँ तिरानवे परसेंट का आंसर डी रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइएगा क्या होने वाला है। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, बताइएगा सुनील छेत्री किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं? बताइएगा सुनील छेत्री किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं? बताइए। बास्केटबॉल, फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी, क्या आंसर होने वाला है? भाई मुझे लगता है सुनील छेत्री जी को तो सभी लोग जानते ही होंगे, है ना। सुनील छेत्री जी को तो सब लोग जानते ही होंगे। किस खेल के साथ जुड़े हुए हैं? फुटबॉल के साथ जुड़े हुए हैं। किसके साथ जुड़े हुए हैं ये? फुटबॉल के साथ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या आंसर होगा। निम्न में से कौन सी हड्डी, अरे ये वाला तो रह ही गया, चलो अब कोई बात नहीं। हाँ, निम्न में से कौन सी हड्डी मनुष्य के कान का एक हिस्सा नहीं होती? बताइए, मनुष्य के कान का हिस्सा नहीं होती, इनमें से कौन सी हड्डी है? भाई देखिए हमारे दोनों कानों में तीन तीन हड्डियां पाई जाती हैं, ठीक है, और इन हड्डियों को आप लोग ऐसे करके याद कर सकते हो, एक कान में इनमें मिस करके और दूसरे में आपको इसको हैज करके, ठीक है, इस तरीके से आप इनको याद कर सकते हैं, मिस हैज, ठीक है। एक कान के अंदर एक हड्डी है, इसको कहा जाता है मैलियस। क्या कहा जाता है इसको? मैलियस कहा जाता है। एक होती है इसको कहा जाता है इनकस, ठीक है, और एक होती है इसको स्टिरप कहा जाता है या स्टेप्स कहा जाता है। हैज की बात करें तो यहां पर एक है आपका हैमर, हैमर, एक है आपका एनविल और एक है आपका स्टिरप, ठीक है। ये आपकी कान की तीन हड्डियां होती हैं, ठीक है, एक कान की तीन और एक कान की तीन, मिस हैज करके इनको याद कर सकते हैं। तो यहां पर आपको पता है शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेप्स भी देता है, स्टेरप भी देता है, तो ये आपके शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। यहां पर फीमर नहीं होगा। फीमर की बात करें तो फीमर आपके थाई की हड्डी होती है, जांघ की हड्डी होती है और शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। ऐसे ही शरीर की सबसे मजबूत हड्डी आपकी जबड़े की हड्डी होती है, जिसको आप मैंडिबल के नाम से जानते हो। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? सतासी परसेंट लोगों का आंसर ए रहा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, बताइएगा क्या आंसर होगा इसका। निम्न में से किसने सर्वप्रथम पाई के मान की गणना की थी? पाई का मान निकालने वाला पहला विद्वान कौन था? बौधायन दे रखा है, आर्यभट्ट दे रखा है, भास्कराचार्य दे रखा है, श्रीधराचार्य दे रखा है। क्या आंसर होने वाला है?
क्या आंसर होने वाला है? फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी से बताएंगे सभी बहादुर। पाई के मान की गणना किसके द्वारा की गई? बौधायन के द्वारा, आर्यभट्ट के द्वारा, भास्कराचार्य के द्वारा या श्रीधराचार्य के द्वारा? ठीक है भैया, यहां पर सही आंसर आपको क्या लगाना है? आर्यभट्ट जी का नाम याद रखिए। आर्यभट्ट जी के द्वारा सबसे पहले पाई के मान की गणना की गई थी। आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो भाई नवासी परसेंट का आंसर बी रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा टेस्ट मैचों में एक ओवर में सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन थे? बताइए भैया, टेस्ट मैच में एक ही ओवर में सबसे ज्यादा रन बनाने वाला खिलाड़ी कौन है? क्या आंसर होने वाला है? क्या आंसर होने वाला है भैया? याद रखिएगा, भारतीय खिलाड़ी, भारतीय खिलाड़ी कौन? जसप्रीत बुमराह। ठीक है, और खिलाड़ी भी देखिएगा भैया, खिलाड़ी भी दसवें नंबर का खिलाड़ी है, है ना। जसप्रीत बुमराह के द्वारा टेस्ट मैच में एक ओवर में 35 रन मारे थे। ठीक है, 35 रन लगाए थे इन्होंने। तो ये आपके इतिहास बन गया कि टेस्ट के किसी एक ओवर में सर्वाधिक 35 रन बनाने वाले खिलाड़ी जसप्रीत बुमराह। आंसर क्या होने वाला है? सी आंसर होने वाला है। तो सी आंसर कितने लोगों ने लगाया? चौरासी परसेंट। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, बताइएगा क्या आंसर होगा। शुतुरमुर्ग पुरापाषाण काल में भारत में पाए गए थे। शुतुरमुर्ग के अंडे के छिलके बड़ी मात्रा में कहां से पाए गए हैं? पटना से पाए गए हैं, इनाम गांव से पाए गए हैं, पटने से पाए गए हैं, चिरान से पाए गए हैं। भाई लुटिया खतरे में लग रही है आप लोगों की। लुटिया यहां पर भैया खतरे में दिख रही है मुझे, लुटिया डूबने के पूरे आसार हैं इस क्वेश्चन में, और मुझे लग रहा है शायद डूब गई, मुझे लग रहा है शायद डूब गई। चलिए जी, यहां पर आपको याद रखना है, देखो महाराष्ट्र में एक जगह है, महाराष्ट्र में एक जगह है, उसका नाम है पटने। क्या नाम है? महाराष्ट्र में पटने नामक जगह है। यहां से भैया पुरापाषाण काल में ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग के अंडे के छिलके पाए गए हैं। यानी माना यह जाता है कि पुरापाषाण काल में आपके शुतुरमुर्ग आ चुका था। यानी आंसर क्या हो जाएगा? सी। देखते हैं भाई लुटिया बची या नहीं। नहीं बच पाई भाई, केवल सात परसेंट विद्यार्थियों का आंसर ठीक है, बाकी सबका गलत। चलिए भैया फटाफट से स्वीकार करो किस किस की लुटिया डूबी है। जब तक यहां पर मेरे हीरे मेरे नगीने, तो ऋषभ हैं, छवि सिंह हैं, आदित्य हैं, वीरम कुमार हैं और मिस्टीरियस हैं। ये हैं भैया वो हीरे नगीने जिनका आंसर सबसे तेज और सबसे सटीक रहा। ठीक है जी, किस किस क्या लुटिया डूब गया है भाई? चलिए बहुत बढ़िया।
ये देखो हंसते हुए मुस्कुराते हुए नूरानी चेहरे, भाई इसी चेहरे के लिए तो यहाँ पर हम आते हैं, संडे के दिन भी यहाँ पर आपके सामने खड़े हैं। अब आगे से ये क्वेश्चन कभी गलत नहीं होना चाहिए, कोई सपने में भी पूछ लेना कि ऑस्ट्रिच के अंडा या ऑस्ट्रिच जो है ये भारत में या फिर आपके भारत में इसका पहला साक्ष्य कहां से है, तो ये महाराष्ट्र के कहां से है, पटने से है भैया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा हाल ही में किस राज्य की विश्व प्रसिद्ध बसोहली पेंटिंग को जीआई टैग प्रदान किया गया है? बताइए भैया बसोहली पेंटिंग कहां से संबंधित है? बसोहली पेंटिंग कहां से संबंधित है? बसोहली पेंटिंग कहां से संबंधित है? तो भैया उड़ीसा दे रखा है, कर्नाटक दे रखा है, जम्मू कश्मीर दे रखा है, या इनमें से कोई नहीं। तो भैया यहां पर देखिएगा बसोहली पेंटिंग की अगर हम बात करते हैं तो ये बसोहली पेंटिंग आपके जम्मू कश्मीर के क्षेत्र से जुड़ी हुई है। कहां से है ये? जम्मू कश्मीर के क्षेत्र से। आंसर क्या हो जाएगा? सी। सी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया इक्यासी परसेंट लोगों ने। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा निम्न में से किस देश में संवैधानिक शक्तियों का वितरण केंद्र और राज्य दोनों के बीच किया गया है? है ना, न्यूजीलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत। भाई देखो क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाकर पूछा गया है यहाँ पर, है ना। डायरेक्टली अगर वो चाहता तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता था कि शक्तियों का विभाजन का जो सिद्धांत है या फिर आपके यहाँ पर जो केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची होती है उसका प्रावधान किस देश के संविधान से अडॉप्ट किया गया। यहां पर आपको याद रखना है ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि देखो भारत में तो लिया गया है, भारत में कहां से लिया गया है? भारत में ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। तो आंसर क्या लगाओगे? ऑस्ट्रेलिया लगाओगे। आया नहीं आया समझ में? आया नहीं आया समझ में? भारत में तो अपने एडॉप्ट किया है, कहां से एडॉप्ट किया है? ऑस्ट्रेलिया से। तो यहां पर आंसर ऑस्ट्रेलिया लगेगा। क्या आंसर हो जाएगा? सी। सी आंसर कितने लोगों ने लगाया है भाई? तो देखिए सात परसेंट। और भैया यही हुआ कि कंफ्यूजन में लुटिया डूब गई। और यहां सात परसेंट में सबसे तेज प्रदीप, रक्षा, पल्लवी, आरिफ अली, विकास और विवेक, इनका आंसर सबसे तेज और सटीक रहा। ठीक है सर, ऐसा क्वेश्चन में ऐसा तो कहा नहीं है। देखो यहां पर क्योंकि किस देश में कर कर है, ऑप्शन में उसने ऑस्ट्रेलिया भारत दोनों डाल दिए। ऑस्ट्रेलिया में कहीं से ग्रहण नहीं किया गया, भारत के संविधान में हमने ऑस्ट्रेलिया से ग्रहण किया, इसीलिए आंसर ऑस्ट्रेलिया लगाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बताएगा निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य है जिसकी सीमा नेपाल से नहीं लगती? बताओ भैया, नेपाल से कौन से भारतीय राज्य की सीमा नहीं लगती? फटाफट बताएं भैया, नेपाल से सीमा किस भारतीय राज्य की नहीं मिलती? तो भैया यहां पर आपको पता है यहां पर आपको पता रखना है नेपाल के बारे में, ठीक है। अगर हम भारत की बात करते हैं तो ये हमारा भारत, प्यारा भारत, अपना भारत, सबका भारत, ठीक है जी। भारत का एक छोटा सा छवि चित्र है ना जी। यहां पर आपको पता है, यहां पर आपका पड़ोसी पड़ा हुआ है नेपाल, और यहां पर आपका पड़ोसी है, क्या नाम है इसका, भूटान। यहां पर आपका पड़ोसी है कौन, म्यांमार, ठीक है। तो भैया इन्हीं की बात कर लें, और नीचे की तरफ कौन है, तो यहां पर आपका पड़ोसी है, ये है आपका बांग्लादेश। यही तो है ना कंडीशन, यही तो है ना कंडीशन, ठीक है। तो भैया यहाँ पर क्या है, नेपाल का बॉर्डर किस किस से मिलता है, तो नेपाल का बॉर्डर सबसे पहले मिलता है उत्तराखंड राज्य से, फिर नेपाल का बॉर्डर मिलता है यूपी से, फिर नेपाल का बॉर्डर मिलता है आपके बिहार से, फिर नेपाल का बॉर्डर मिलता है आपके वेस्ट बंगाल से, और फिर नेपाल का बॉर्डर मिलता है किससे, सिक्किम से। अब देख लो यहां पर क्या आंसर हो जाएगा, तो आंसर क्या लगा दोगे, असम से भैया नेपाल का बॉर्डर नहीं मिलता। क्या आंसर हो जाएगा, सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है। देखते हैं कितने लोगों ने सी आंसर लगाया है। सी आंसर लगाने वाले लोगों की संख्या, तो भैया उनचास परसेंट का सी आंसर रहा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ये रहा अगला क्वेश्चन। बताइए, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यह तर्क दिया कि उच्च घाटे की स्थिति में लोग अधिक बचत करते हैं? Who among the following first argued that people save more in a situation of high deficit? मतलब सिंपल भाषा में अगर मैं आपको समझाना चाहूं, ठीक है, अगर मैं सिंपल भाषा में आप लोगों को समझाना चाहूं तो यहां पर आप ऐसे याद रख सकते हैं कि आपसे ये पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा व्यक्ति था जिसने ये कहा था कि जब घाटा बड़ा होता है तो लोग बचाना अधिक शुरू करते हैं। तो यहां पर आपको याद रखना है कि भैया आपको अमर्त्य सेन, एस्ते डुफ्लो, डेविड रिकार्डो और एडम स्मिथ। तो यहां डेविड रिकार्डो का नाम आपको याद रखना है। क्या नाम याद रखना है आपको? डेविड रिकार्डो नाम का जो व्यक्ति है, इसके द्वारा यह कहा गया था कि भैया जब घाटा ज्यादा होता है तो उस समय पर लोग बचाना ज्यादा शुरू कर देते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? सी आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने लगाया? तो सड़सठ परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है भैया, अगला क्वेश्चन यहां पर बताइएगा क्या होने वाला है। गति का कौन सा नियम कहता है कि जब एक पदार्थ दूसरे पदार्थ पर जोर लगाता है तो दूसरा पदार्थ तुरंत पहले पर वापस बल लगाता है? भैया सिंपल सी बात है, है ना, सिंपल सी बात है। न्यूटन के नियमों की बात कर रहे हैं। स्टीफन का नियम न्यूटन का गति का दूसरा नियम, कूलाम का नियम और न्यूटन का गति का तीसरा नियम। बताइए भैया, जब आप किसी चीज पर बल लगाते हैं तो वो चीज भी उसके ऊपर उतना ही बल लगाती है। ये न्यूटन का कौन सा बल है?
न्यूटन का कौन सा नियम था? तो भैया इसको हम क्या बोल देते हैं, इसी को हम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं। तो क्रिया प्रतिक्रिया नियम या फिर इसको एक्शन रिएक्शन आपके नियम या रूल कहते हैं। और ये न्यूटन का कौन सा नियम था? तो ये न्यूटन का तीसरा नियम था। आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर। कितने लोगों ने लगाया है? तो भैया चौवन परसेंट का डी आंसर रहा। भाई जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइएगा, संयुक्त बैठक ज्वाइंट सिटिंग का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? ज्वाइंट सिटिंग का उल्लेख, संयुक्त बैठक का उल्लेख किस अनुच्छेद में? फटाफट छापिए। ज्वाइंट सिटिंग किसमें है? बहुत बढ़िया जी, ठीक है। अनुच्छेद 108 आपको याद रखना है, इसके अंतर्गत ज्वाइंट सिटिंग का उल्लेख है। क्लियर रहेगा? चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या आंसर होने वाला है। बताइए इनमें से कौन सा केरल का लोक नृत्य नहीं है? बताइए। कथकली दे रखा है, थुलाल दे रखा है, काया काय कोटिकली दे रखा है और छपेली दे रखा है। बताइए इनमें से कौन सा लोक नृत्य है जो केरल से संबंधित नहीं है? तो भैया देखिए ऐसे क्वेश्चन से कम से कम आपको केरल से संबंधित तीन नृत्य तो प्राप्त हो जाएंगे, क्योंकि जो नहीं होगा उसको हम बाहर कर देंगे। ठीक है, यहां पर आपको देखो कथकली दे रखा है, है ना, इसके अलावा आप लोगों को थुलाल दे रखा है, इसके अलावा आपको काय कोटली दे रखा है और एक ऑप्शन आपको छपेली दे रखा है। तो भाई जल्दी से कमेंट करके बताइएगा क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का, क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे सब लोग। चलिए यहां पर एक चीज पर गौर करिएगा तो भैया देखिए कथकली, थुलाल, कायकोटली ये तीनों जो हैं ये आपके केरल से है, लेकिन छपेली नहीं होगा, है ना, ये बेसिकली पहाड़ी क्षेत्रों से संबंधित है। आंसर हो जाएगा डी। कितने लोगों ने लगाया? तो भैया छिहत्तर परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है कूद कर, बताइएगा क्या आंसर होगा इसका। जी रामभर स्तूप वह स्थान जहां भगवान बुद्ध का अंतिम संस्कार किया गया था, ठीक है, ये भारत के किस राज्य में स्थित है? बताइए। रामभर स्तूप भाई आप लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा तो मैं आपको बता देता हूं कि आपके जो महात्मा बुद्ध थे, महात्मा बुद्ध की जब मृत्यु हो गई थी तो उनके जो अवशेष थे तो उनके अवशेष को आठ भागों में बांट दिया गया था और जगह जगह पर उन भागों को ले आकर उनके ऊपर स्तूपों का निर्माण किया गया था। यहाँ पर रामभर स्तूप पूछा जा रहा है, तो रामभर स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो आपको याद रखना है आपका उत्तर प्रदेश। ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा? उत्तर प्रदेश राज्य में रामभर स्तूप, आंसर हो जाएगा डी। कितने लोगों ने डी आंसर लगाया? तो डी आंसर सड़सठ परसेंट लोगों का रहा है। आगे की तरफ चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने मैं लगाने जा रहा हूं।
चलिए, निम्नलिखित में से किसने उस नौ न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ का नेतृत्व किया जिसने निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार घोषित किया? Who among the following headed the nine जजेस constitutional bench that declared the right to privacy as a fundamental right? क्या आंसर होने वाला है भैया? वो न्यायाधीश कौन थे? जल्दी से आपको बताना है, जल्दी से आपको बताना है भैया। निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी, ये आपका वर्तमान में मूल अधिकार है, है ना। और ये वो वर्तमान में मूल अधिकार किस अनुच्छेद के तहत है? तो आर्टिकल 21, अनुच्छेद 21 के तहत राइट टू प्राइवेसी आपका मूल अधिकार है। मतलब राइट टू प्राइवेसी में क्या आता है? जैसे किसी को बिना बताए उसका फोन टेप नहीं किया सकता, किसी को बिना बताए उसकी क्लिप नहीं बनाई जा सकती, वीडियो रील नहीं निकाली जा सकती, किसी को बिना बताए उसका फोटो नहीं लिया जा सकता। तो ये निजता का अधिकार कहलाता है। और भैया ये निजता के अधिकार को एक संवैधानिक पीठ बैठी थी, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठी थी, और उसके अध्यक्ष जो थे, उसके मुखिया जो थे वो कौन थे? जे एस खेहर थे। कौन थे? जे एस खेहर। इन्हीं के द्वारा निजता के अधिकार को मूल अधिकार बनाया गया था। ठीक है, दीपक मिश्रा नहीं होंगे भाई, ठीक है, जे एस खेहर। आंसर ए कितने लोगों ने लगाया? तो 10%। और भैया मुझे मालूम है क्वेश्चन थोड़ा सा टफ था, तो लुटिया डूबना तय था, कोई दिक्कत नहीं। ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो विकास, विवेक, केरन, करण है ये, हरियाणा आला जाट, संगीता और अंजलि। भैया हरियाणा आला जाट बहुत जल्दी आया है, है बेटा कहाँ थे, कहाँ सो रहे थे आप? क्या आंसर है भैया? अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताएं। लक्षद्वीप समूह, लक्षद्वीप किस महासागर या सागर में स्थित है? प्रशांत महासागर, बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर, अरब सागर। भाई इससे ज्यादा क्वेश्चन आसान तो नहीं मिल सकता, जल्दी से बताइएगा, बताइएगा फटाफट से लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? तो भैया लक्षद्वीप कहाँ स्थित हो जाएगा? लक्षद्वीप आपके अरब सागर में स्थित है। भाई जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ, वैसे तो मैंने मैप पर भी आप लोगों को समझा दिया था, फिर भी आपसे पूछ लेता हूं, आठ डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है? कमेंट करो जल्दी से। आठ डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है? आठ डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है? जल्दी से छापो बहादुरों। आठ डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है? लक्षद्वीप, मालदीव, ठीक है, लक्षद्वीप, मालदीव, या इसकी जगह पर मिनिकॉय और मालदीव, ठीक है, मिनिकॉय द्वीप जो लक्षद्वीप का भाग है इसको अलग करता है ये मालदीव से, क्लियर रखेंगे, है ना। इसके अलावा आपको याद रखना है नौ डिग्री चैनल, ठीक है, क्या याद रखना है आपको? नौ डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है? जल्दी से कमेंट करो।
नौ डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है जल्दी से बताएंगे। नौ डिग्री चैनल, बहुत बढ़िया प्रांशु गुप्ता, मालदीव और मिनिकॉय, ठीक है। ये आपके नौ डिग्री चैनल किसको है? लक्षद्वीप और मिनिकॉय। क्या हो जाएगा? लक्षद्वीप और मिनिकॉय, इनको अलग करता है कौन? नौ डिग्री चैनल, ठीक है भैया। और अगर आपसे पूछा जाता है दस डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है, तो दस डिग्री चैनल किस किस को अलग करता है, तो आपको याद रखना है ये अलग करता है अंडमान को निकोबार से। किसको अलग करता है? अंडमान को अलग करता है निकोबार द्वीप से। किससे? अंडमान को निकोबार द्वीप से। इसके अलावा आपको याद रखना है डंकन पास किस किस को अलग करता है, ठीक है। तो डंकन पास अलग करता है आपके साउथ अंडमान को लिटिल अंडमान से, ठीक है। तो ये कुछ आपकी जल संधियां हैं जो आपके एग्जाम में पूछ लेता है। आंसर क्या हो जाएगा? डी। कितने लोगों ने डी आंसर लगाया भाई? डी आंसर लगाने वाले लोग हाजिर हों। तो भैया यहाँ उनासी परसेंट का आंसर डी रहा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाइए, बताइएगा क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का। जी, भारतीय संगीत के गायक उस्ताद भीमसेन जोशी किस घराने से संबंधित थे? आगरा घराने से, पटियाला घराने से, इंदौर घराने से या किराना घराने से? बताइए भैया, पंडित भीमसेन जोशी ये किस घराने से संबंधित थे? पंडित भीमसेन जोशी किस घराने से बिलोंग करते थे, यह आपसे पूछा जाता है। ओके, यहां पर देखते हैं भारतीय संगीत के गायक उस्ताद भीमसेन जोशी, ठीक है, किस घराने से संबंधित हैं? तो भैया ये किराना घराना आपको याद रखना है। कौन सा याद रखना है? किराना घराना। आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर। डी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो छियासी परसेंट लोगों का रहा। कितना? छियासी परसेंट लोगों का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, बताइएगा क्या होगा। यहां पर कह रहा है दिल्ली सल्तनत के दौरान राज्य के लिए की गई अठारह सेवाओं के बदले प्रशासनिक अधिकारियों और रईसों को सुपुर्द एक क्षेत्रीय कार्य क्या कहलाता था? एक क्षेत्रीय कार्य क्या कहलाता था? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। ये पोल बाबा आधे अधूरे कैसे रह गए भाई? हाँ, पोल बाबा अब पूरे हुए हैं। अरे यार चलो कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा भैया क्या याद रखना है, दिल्ली सल्तनत के दौरान भाई शुरुआत में जो क्वेश्चन कराए थे उसमें इसका आंसर छिपा हुआ है, ठीक है, उसमें आंसर छिपा हुआ है। क्या कहलाता है वो? इकता कहलाता है। अभी बताया था ना मैंने इकता। इकता क्या होता था? जमीन का एक टुकड़ा होता था। जो अधिकारी होते थे ना, उन अधिकारियों को उन अधिकारियों को क्या करते थे कि वेतन देने के बजाय, उन अधिकारियों को वेतन देने के बजाय जमीन का टुकड़ा दे दिया जाता था कि वहां से जो भी टैक्स आप वसूलेंगे वो टैक्स आप अपने वेतन के रूप में ले लेंगे। तो क्या हो जाएगा आपका इकता।
चलिए जी, धन्यवाद धन्यवाद सभी लोगों को धन्यवाद। जैसा मैं यहाँ पर देख रहा हूँ आप लोगों का इतना प्यार जो मिल रहा है, ठीक है, आप लोग जो कह रहे हैं मैं आपकी भावनाओं को समझ रहा हूँ। आप लोगों का भी एक धैर्य है, पेशेंस है कि आप यहाँ पर लगातार बने हुए हैं। क्लास आप लोगों को पसंद आई, मेरी मेहनत वसूल हो गई, मेरा संडे आना सफल हो गया भाई, ठीक है, मेरा संडे पूरी तरीके से बढ़िया हो गया, दिल गार्डन गार्डन हो गया, ठीक है। अभी क्लास खत्म नहीं हुआ है अक्की ठाकुर, आह, अभी तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है, लेकिन मैं खैर ज्यादा परेशान नहीं करूंगा आप लोगों को, हैं। आ, तान्या पोल कहाँ आ रहा है? तान्या जी पोल आपको शो नहीं करेगा। जब मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, पोल स्टार्ट करता हूँ, तो आपको उसका आंसर देना शुरू करना है। जब आप आंसर देना शुरू करेंगे तो सबसे तेज आंसर और सही आंसर, उसके आधार पर आपका नाम अपने आप पोल में आ जाएगा, ठीक है। आ, अक्की लिख रहे हैं सर नहाए भी नहीं है, चलो कोई बात नहीं अक्की, अरे क्या रखा है नहाने में, वैसे ही वजन कम हो जाएगा भाई। चलो सी आंसर कितने लोगों ने लगाया है? तो सी आंसर नब्बे परसेंट लोगों का रहा। चलो कोई दिक्कत नहीं भाई, आज की क्लास को हम लोग इतना ही रखेंगे। अच्छा एक उम्मीद बताइएगा कितने क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं, कितने क्वेश्चन कर लिए होंगे हम लोगों ने? हर संडे इस तरीके की क्लास लगाएं, हर संडे एक क्लास ऐसी लगाई जाए या नहीं? नहाने से याद आया, मैं भी नहीं नहाया हूं, तो मुझे भी <laughs> भाई मुझे भी नहाना पड़ेगा, ठीक है। हाँ जी ठीक है। यहां पर भाई टॉप टेन लोग भी देख लेते हैं, टॉप टेन में आज किस किस का नाम रहा है, टॉप टेन की स्थिति देख लेते हैं भैया। ये है आज के टॉप टेन, ठीक है। पहला नाम है भैया अक्की ठाकुर, है ना। इसके बाद छवि सिंह, प्रियांशु, बीरम कुमार, शिवानी मिश्रा, क्रिमिनल, अंजलि, कल्पना कुमारी, निधि प्रजापति, रियांशी, आभा मिश्रा, वीरों की धरती गोरखपुर वाले, ए Pandit, Rishabh, unknown, cockroach gang, Neha, Jatin Nehra, Shikha Rai, Tanuja, Walker, mysterious, Komal, Amit Bhagat, Prem Kumari, ये हैं भैया आज के टॉप ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अच्छा टॉप फिफ्टी दिखाइए, चलो टॉप फिफ्टी देख लो। प्रेम कुमारी का चंदन गुप्ता है, जीवन कुमार है, focus on your dream, Yogendra Singh, Arif Ali, Fevicol, Shibu Rana, Khushboo, Jyoti Singh, Pallavi, mission selection, Vivek Yaduvanshi, Arpita Singh, Sandeep Kumar, Navya Chauhan, Simmi, Kamal Arora, Ayesha Siddiqa, Sapna Kumari, Aryan, Garima Rajput, Sohail Khan, Meena Prem, Krishna, Ajay Charan, Karamveer, Ashok Raj, Neha negative. Neha मुझे मालूम है आप इसीलिए कह रहे थे टॉप फिफ्टी दिखाओ, आपका नाम भैया चौवनवे नंबर पर रहा है, ठीक है जी। चलिए सभी दिखाओ, सभी दिखाओ, अरे क्या करते हो हैं? नीतीश गुप्ता, रोशन कोस, नीतीश कुमार, निशु यादव, वीर यादव, पिंकी कुमारी, अमन राज, जूली कुशवाहा, मौसम प्रभा, विवेक यादव, नैना सिंह, विवेक, मिथिलेश कुमार, का से कबूतर, कुमारी अंजलि, श्वेता कुमारी। चलो अब ये टॉप सेवेंटी बता दिए, बहुत है। ठीक है भाई, तो चलिएगा, उम्मीद है भाई आज की क्लास सभी लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर किसी भी प्रकार के क्वेश्चन या किसी प्रकार की और आपकी डिमांड हो, कुछ क्वेश्चन बढ़ाने हो किसी सब्जेक्ट के, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो के बाद में आप कमेंट करके डाल सकते हैं, ठीक है। वीडियो के बाद में वीडियो के बाद में आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अच्छा, आज की क्लास को फिर हम लोग यहीं पर समाप्त करने के लिए जा रहे हैं। आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्लास कल तो आपकी क्लास होनी ही होनी है। कल आपकी क्लास वही आपके दोपहर एक बजे, दोपहर एक बजे से आपकी क्लास चलती है दिल्ली पुलिस के लिए gk gs की, और शाम को सात बजे आपकी हिंदी की क्लास एसएससी जीडी के लिए। तो आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्लास कल के क्लास में दोबारा मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय।